इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपको 500 General Knowledge के क्वेश्चन हमेशा के लिए याद हो जाएंगे, तो आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखना। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi study IQ GK पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए 500 GK के क्वेश्चन एक ही वीडियो में लेकर आया हूँ। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, अगर आपने फ्रेंड्स ये 500 GK के क्वेश्चन अच्छे से रट लिए, एग्जाम में आपको ज़्यादातर क्वेश्चन मेरी वीडियो से ही मिलेंगे। फ्रेंड्स, मैंने आपके लिए सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड लिए हैं, वही क्वेश्चन लेके आया हूँ जो क्वेश्चन एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो आप एग्जाम से पहले ये 500 GK के क्वेश्चन अच्छे से रट लेना, एग्जाम में आपको बहुत हेल्प मिलेगी। स्टार्ट कर लेते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, what is the name of India largest river bridge. India का सबसे बड़ा जो रिवर ब्रिज है वो कौन सा है? तो आंसर है ढोला सादिया ब्रिज जो है ये इंडिया का सबसे लंबा रिवर ब्रिज है और फ्रेंड इसको हम भूपन हजारिका सेतु भी कहते हैं और ये ब्रह्मपुत्र नदी पर बना हुआ है। फ्रेंड्स, आपको पता होना चाहिए कि इस क्वेश्चन का आंसर पहले होता था गांधी सेतु जो कि पटना में है, वो सबसे लंबा पुल हुआ करता था, लेकिन फ्रेंड्स अब जो है वो है ढोला सादिया ब्रिज। इंपॉर्टेंट है ये। क्वेश्चन नंबर टू कर लेते हैं, name the world largest statue. दुनिया का सबसे बड़ा जो स्टैचू है वो कौन सा है? तो आंसर है इसका स्टैचू ऑफ यूनिटी जो है ये दुनिया का सबसे बड़ा स्टैचू है और ये इंडिया के गुजरात स्टेट में है। क्वेश्चन नंबर थ्री कर लेते हैं, Ohm's law is valid for only. Friend, जो ओम्स लॉ है वो किसके लिए वैलिड है? तो आंसर है ये सिर्फ कंडक्टर्स के लिए वैलिड है। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें कंडक्टर की, कंडक्टर की डेफिनेशन होती है ऐसा मटेरियल जो कि अपने से इलेक्ट्रिसिटी को पास करता है उसे हम कंडक्टर कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अगर हम बात करें इंसुलेटर की, इंसुलेटर की डेफिनेशन होती है फ्रेंड्स ऐसा मटेरियल जो कि अपने से इलेक्ट्रिसिटी को पास नहीं करता उसे हम इंसुलेटर कहते हैं। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें इंसुलेटर की, इसका एग्जाम्पल होता है वुड हो गया या ग्लास हो गया या प्लास्टिक हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, ये इंसुलेटर के एग्जाम्पल हैं। अगर हम बात करें कंडक्टर के एक एग्जाम्पल होते हैं मेटल हो गया या फ्रेंड्स को, कोई भी फ्रेंड्स जैसे आयरन हो गया या फिर कोई भी मतलब मेटल हो गया ना फ्रेंड्स, वो कंडक्टर होता है। अब फ्रेंड्स अगर हम बात करें ओम्स लॉ की, इसका एक रिलेशन है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ओम्स लॉ ने कहा था कि जो वी होता है वो बराबर होता है I R के। फ्रेंड्स यहाँ पे जो वी होता है वो वोल्टेज होता है, यहाँ पे लिख देता हूँ, और फ्रेंड्स जो आई होता है वो करंट होता है, यहाँ पे लिख देता हूँ, और फ्रेंड्स ये जो आर होता है ये रेजिस्टेंस होता है। ठीक है, और फ्रेंड्स जो रेजिस्टेंस होता है फ्रेंड्स इसकी यूनिट ओम होती है। ठीक है, एग्जाम में पूछा जाता है कि रेजिस्टेंस यूनिट क्या होती है, तो वो ओम होती है। ठीक है फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर फोर कर लेते हैं, at which temperature value of centigrade and Fahrenheit are same value. Friends वो कौन सा टेम्परेचर होता है जहाँ पर सेंटीग्रेड की वैल्यू मतलब सेल्सियस की वैल्यू और फ़ारेनहाइट की वैल्यू बराबर होती है? तो आंसर इसका माइनस फोर्टी डिग्री टेम्परेचर ऐसा होता है जहाँ पर सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट की वैल्यू बराबर होती है। क्वेश्चन नंबर फाइव कर लेते हैं, Why steel is more elastic than rubber. Friend जो स्टील होता है वो रबड़ से ज़्यादा इलास्टिक क्यों होता है? तो आंसर है because it is deformed very easily. Friend देखो आपको पता होना चाहिए जो स्टील होता है ना फ्रेंड्स वो रबड़ से ज़्यादा इलास्टिक होता है, ठीक है। इसका सब इसका मतलब मेन रीज़न ये है कि जो स्टील है ना जब भी स्ट्रेच करते हैं, स्ट्रेच होता है ये अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे बहुत जल्दी आ जाता है एज़ कंपेयर टू रबड़। इसलिए फ्रेंड्स जो स्टील है वो ज़्यादा इलास्टिक है। फिर जो हमारे बाइक्स के जो सॉकर्स होते हैं ना फ्रेंड्स बने हुए, वो भी स्टील के ही बने होते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स जो स्टील होता है वो अपनी पोजीशन पर जल्दी वापस आ जाता है। इसलिए मैंने आपको आंसर लिखा हुआ है यहाँ पे because it is deformed very easily. Next question कर लेते हैं। How the fuse is connected in electric circuit. किसी भी इलेक्ट्रिक सर्किट में जो फ्यूज़ होता है वो कैसे कनेक्ट करते हैं? तो आंसर इसका series with live wire. Friend जो लाइव वायर होता है उसके साथ हम सीरीज में कनेक्ट करते हैं फ्यूज़ को। फ्रेंड्स अगर हम बात करें फ्यूज़ की, फ्रेंड्स फ्यूज़ एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है किसी भी सर्किट में, क्योंकि फ्रेंड्स ये जो फ्यूज़ होता है फ्रेंड्स ये जब भी ज़्यादा इलेक्ट्रिक करंट आता है सर्किट में उससे सर्किट को डैमेज होने से बचाता है फ्यूज़, ठीक है फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन नंबर सेवन कर लेते हैं। Hydraulic brakes in automobile works on which principle. Friend जो हमारी गाड़ियों में जो हाइड्रोलिक ब्रेक होता है जिसको हम डिस्क ब्रेक भी बोलते हैं वो किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है? तो आंसर इसका वो पास्कल लॉ पे वर्क करता है। क्वेश्चन नंबर एट कर लेते हैं। Solar energy is produce by which reaction on sun. Friend जो सोलर एनर्जी है वो सन पे कैसे प्रोड्यूस होती है? तो आंसर इसका न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन के द्वारा सोलर एनर्जी जो है वो सन पर प्रोड्यूस होती है। क्वेश्चन नंबर नाइन कर लेते हैं। Transformer is an electric electrical device which is use to. फिर जो ट्रांसफार्मर होता है वो एक इलेक्ट्रिकल डिवाइस है, वो किस पर्पस के लिए यूज होता है? तो आंसर है step up and step down the AC voltage. मतलब फ्रेंड जो एसी होता है जिसको हम अल्टरनेटिंग करंट भी बोलते हैं उसको स्टेप अप करता है और स्टेप डाउन करता है ट्रांसफार्मर। फ्रेंड्स इस पर एक क्वेश्चन और भी बनता है, एग्जाम में आपसे ये पूछा जाएगा कि जो ट्रांसफार्मर है ये किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है? तो आपका आंसर होगा ये म्यूचुअल इंडक्शन पे वर्क करता है। यहाँ पर लिख देता हूँ म्यूचुअल इंडक्शन पे वर्क करता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और फ्रेंड जो क्वेश्चन नंबर आपको मैंने एट करवाया था, यहाँ पे एक वर्ड आया था fusion, nuclear fusion reaction. Friend देखो आपको पता होना चाहिए जो न्यूक्लियर रिएक्शन होता है ना वो मेनली दो टाइप्स के होते हैं, ठीक है। एक होता है nuclear fusion reaction, nuclear fusion reaction, दूसरा होता है फ्रेंड्स न्यूक्लियर फिजन रिएक्शन, ठीक है, न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन होता है। मैं स्पेलिंग लिख देता हूँ यहाँ पे F I double S I O N, ठीक है। ये होता है, दो टाइप के रिएक्शंस होते हैं। और यहाँ पे हमारा क्वेश्चन था कि जो सन पे एनर्जी प्रोड्यूस होती है वो न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन के द्वारा होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन कर लेते हैं। Fuse wire is made up of an alloy of which element. Friend जो फ्यूज वायर होता है जो कि हम किसी भी इलेक्ट्रिक सर्किट में यूज़ करते हैं सर्किट को बचाने के लिए हैवी करंट से, वो किस एलॉय का बना होता है? तो आंसर इसका वो टिन और लेड का बना होता है। फ्रेंड्स अगर हम बात करें एलॉय की, इसकी डेफिनेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एलॉय की डेफिनेशन होती है it is a homogeneous mixture of metal और नॉन मेटल। क्वेश्चन नंबर इलेवन कर लेते हैं। What is the frequency of direct current. Friend जो डीसी होता है उसकी फ्रीक्वेंसी क्या होती है? तो आंसर इसका उसकी फ्रीक्वेंसी जीरो होती है। Question number twelve, what is the frequency of alternating current. Friend जो हमारे घरों में बिजली आती है, जो हमारे घरों में एसी आता है, उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी होती है? तो उसका आंसर है फिफ्टी हर्ट्स होती है।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन कर लेते हैं। When we see an object the image formed on retina of our eyes. Friends हम कोई भी चीज़ जब देखते हैं उसकी जो इमेज हमारे रेटिना पे बनती है वो कैसी बनती है? तो आंसर इसका रियल बनती है और इन्वर्टेड बनती है, मतलब जैसी है वैसी ही बनेगी और उल्टी बनती है, ठीक है, हमारे रेटिना पे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कर लेते हैं। One nibble is equal to, friend जो वन निब्बल होता है उसकी वैल्यू कितनी होती है? तो आपको बताना चाहिए इसकी वैल्यू होती है फोर बिट्स। और फ्रेंड्स आपको एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है, आपसे एग्जाम में फ्रेंड्स ये पूछा जाएगा कि जो वन निब्बल होता है उसकी वैल्यू कितनी होती है। तो आपसे ये पूछा जाएगा, आपको ऑप्शन में दे देंगे वन बाई टू बाइट या बोल देंगे हाफ बाइट, क्योंकि फ्रेंड देखो जो वन बाइट होता है ना, यहाँ पे लिख के बताता हूँ, वन बाइट होता है हमारा एट बिट्स, ठीक है। और फ्रेंड्स अगर हम इसको हाफ करेंगे तो कितना होगा, फोर बिट होगा। और फोर बिट आपको पता है कितना होता है, वन निब्बल होता है, ठीक है। तो आपको ऑप्शन में फोर बिट्स भी दिया हो सकता है और हाफ बाइट भी दिया हो सकता है। और फ्रेंड्स जो क्वेश्चन नंबर थर्टीन करवाया इसमें क्वेश्चन और भी बनता है एग्जाम के लिए। एग्जाम में आपसे फ्रेंड्स ये पूछा जाएगा कि जब भी कोई पर्सन अपना आई डोनेट करता है, यहाँ पर लिख देता हूँ, आई डोनेट करता है तो वो आई का कौन सा पार्ट डोनेट करता है? तो आपको पता होना चाहिए फ्रेंड्स जो आई का वो कोरोना वाला पार्ट होता है वो डोनेट करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। क्वेश्चन फिफ्टीन हमारा, who is regarded as father of computer. Father of computer यानी कि Computer का पिता किन्हें माना जाता है? तो आंसर है चार्ल्स बैबेज को फादर ऑफ Computer कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कर लेते हैं, what is the full form of USB. USB का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आंसर है यूनिवर्सल सीरियल बस जो है वो यूएसबी का फुल फॉर्म होता है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कर लेते हैं, name the device that converts digital signals to analogue signal. वह कौन सा डिवाइस होता है जो कि डिजिटल सिग्नल्स को एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करता है? तो आंसर है इसका जो मॉडम होता है वो करता है। क्वेश्चन नंबर एटीन कर लेते हैं, which type of computer is most powerful type of computer. वह कौन सा Computer का टाइप है जो कि सबसे ज़्यादा पावरफुल होता है? तो आंसर है इसका सुपर Computer जो होता है वो most powerful type of computer है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कर लेते हैं, first page of website is called. किसी भी वेबसाइट का जो पहला पेज होता है उसे क्या कहते हैं? तो आंसर इसका उसे हम होम पेज कहते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कर लेते हैं, what is algorithm. Algorithm क्या होता है? तो आंसर है step by step procedure for calculation. किसी भी कैलकुलेशन को सॉल्व करने के लिए जो स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर होता है उसे हम एल्गोरिथम कहते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट है ये भी, what is the full form of W W W. W W W का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आंसर इसका वर्ल्ड वाइड वेब जो होता है ये डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म होता है। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं इस वीडियो में आपको 500 most important general knowledge question करवाने वाला हूँ। और फ्रेंड्स मैं आपको ये बता दूं अगर आपने 500 क्वेश्चन अच्छे से रट लिया ना एग्जाम में आपको बहुत हेल्प मिलेगी, क्योंकि फ्रेंड्स यही क्वेश्चन है जो हर एग्जाम में फिफ्टी से ज़्यादा बार रिपीट हो चुके हैं, तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं अगले एग्जाम में ज़रूर रिपीट होंगे। और मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स मेरे और भी यूट्यूब चैनल है, अगर आपने मैथ्स पढ़ना है बिल्कुल एक्सपर्ट लेवल का यहाँ पढ़ाया जाता है मैथ्स और रीजनिंग, तो आपको आना पड़ेगा Ravi study I Q maths channel पर। अगर फ्रेंड्स आपने GK पढ़ना है उसके लिए फ्रेंड्स यही चैनल है, और मेरा एक मोटिवेशनल चैनल भी है फ्रेंड्स, उसकी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। फ्रेंड्स आप इस सारे चैनल सब्सक्राइब कर लो, यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी अपने करियर के लिए और अपनी लाइफ के लिए।
क्वेश्चन नंबर 22 कर लेते हैं, mouse, track ball and joystick are the example of. जो माउस हो गया या ट्रैक बॉल हो गया या जॉयस्टिक हो गया, ये किसका एग्जाम्पल है? तो आंसर इसका ये पॉइंटिंग डिवाइस का एग्जाम्पल है। और फ्रेंड्स ये जो माउस है या ट्रैक बॉल है या जॉयस्टिक है फ्रेंड्स, ये इनपुट डिवाइस होते हैं। एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है कि जो माउस हो गया या कीबोर्ड हो गया या ट्रैक बॉल हो गया या जॉयस्टिक हो गया, ये किस तरह के डिवाइस हैं? तो इनपुट डिवाइस भी हैं और इसे हम पॉइंटिंग डिवाइस भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 कर लेते हैं, who is the father of internet? Internet के पिता किन्हें कहा जाता है? तो आंसर है विंट कर्व को फादर ऑफ इंटरनेट कहा जाता है। Question number 24, what is hard copy? Hard copy क्या होता है? तो आंसर इसका द प्रिंटेड आउटपुट डॉक्यूमेंट जो होता है उसे हम हार्ड कॉपी बोलते हैं। फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए दो वर्ड आते हैं, एक होता है सॉफ्ट कॉपी, ठीक है, यहाँ पर लिख देता हूँ सॉफ्ट कॉपी, और फिर दूसरा होता है हार्ड हार्ड कॉपी। फिर जो सॉफ्ट कॉपी होता है, जब तक हमारा आउटपुट Computer के स्क्रीन के अंदर रहता है ना, उसको हम सॉफ्ट कॉपी बोलते हैं, और जब हम इसको प्रिंटर की हेल्प से बाहर निकाल लेते हैं आउटपुट को, उसको हम हार्ड कॉपी बोलते हैं। तो फ्रेंड्स ये दोनों क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं। क्वेश्चन नंबर 25 कर लेते हैं, what is the full form of BIOS? B I O S का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आंसर है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम जो है वो बायोस का फुल फॉर्म होता है। क्वेश्चन नंबर 26 कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, galvanised galvanised iron is coated with which element? Friend जो गैल्वेनाइज्ड आयरन होता है उसको हम किससे कोट करते हैं, मतलब आयरन को किससे कोट करते हैं? तो आंसर इसका जिंक से कोट करते हैं। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में ऐसे ही पूछा जा सकता है। फ्रेंड देखो मैं आपको बताता हूँ कि ये होता क्या है। फ्रेंड देखो हम आयरन होता है ना, आयरन को जंग से बचाने के लिए हम इस पर जिंक की कोटिंग करते हैं, ठीक है। जिंक की कोटिंग करने से फ्रेंड्स ये होता है कि जो आयरन होता है ये प्रोटेक्टेड रहता है, ठीक है, इस पर जंग नहीं लगता। बट जो जिंक होता है फ्रेंड्स ये खुद को सेक्रीफाइस कर देता है आयरन को बचाने के लिए। और फ्रेंड्स इस मेथड को हम सेक्रीफाइजल मेथड भी बोलते हैं, यहाँ पे लिख देता हूँ सेक्रीफाइजल मेथड भी कहते हैं इस गैल्वेनाइजेशन मेथड को। और आपको ऑप्शन में ऑप्शन में ये पूछा जाएगा कि आयरन जो आयरन को बचाने के लिए जो जिंक हम यूज़ करते हैं उस मेथड को हम क्या बोलते हैं? तो गैल्वेनाइजेशन मेथड भी बोलते हैं और सेक्रीफाइजल मेथड भी बोलते हैं। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 27 कर लेते हैं, optical fibre is based on which principle? Friends जो ऑप्टिकल फाइबर होता है जो कि कम्युनिकेशन में हम यूज़ करते हैं वो किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है? तो आंसर इसका टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पे वर्क करता है ऑप्टिकल फाइबर। फ्रेंड्स अगर हम बात करें टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन फिनोमिना की, ये साइंस का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फिनोमिना है, इस पर काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं। फ्रेंड्स आपसे एग्जाम में फ्रेंड्स ये पूछा जाएगा कि जो मिराज फिनोमिना होता है, ठीक है, वो किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है? तो आपका आंसर होगा टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पे वर्क करता है। आपसे फ्रेंड्स ये पूछा जाएगा कि मेडिकल साइंस में जो हम एंडोस्कोपी यूज़ करते हैं वो किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है? तो आपका आंसर होगा टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पे वर्क करता है। यहाँ पे लिख देता हूँ। और आप अभी क्वेश्चन आया था ऑप्टिकल फाइबर, तो वो भी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पे वर्क करता है। आपसे फ्रेंड्स ये पूछा जाएगा जो डायमंड होता है वो स्पार्कल क्यों करता है? तो उसका आंसर होगा क्योंकि उसमें भी मल्टीपल टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शंस होते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कर लेते हैं, बायोगैस मेनली कंटेन्स, फ्रेंड जो बायोगैस होता है उसमें मेनली क्या होता है? तो आंसर है मीथेन होता है बायोगैस में। और फिर जो मीथेन होता है इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है C H four. Question number twenty nine कर लेते हैं, what is the S I unit of luminous intensity. जो लुमिनस इंटेंसिटी होता है उसकी एस आई यूनिट क्या होती है? तो आंसर इसका कैंडेला जो है वो लुमिनस इंटेंसिटी की एस आई यूनिट है। क्वेश्चन नंबर थर्टी कर लेते हैं, what is the unit of resistance. Resistance की यूनिट क्या होती है? तो आंसर इसका ओम जो है वो रेजिस्टेंस की यूनिट होती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन कर लेते हैं, what is the main ore of mercury. जो मरकरी होता है उसका मेन ओर क्या होता है? तो आंसर है सिन्नाबार जो होता है वो मरकरी का मेन ओर होता है। और फ्रेंड जो मरकरी होता है फ्रेंड्स इसका सिंबल होता है एच जी। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू कर लेते हैं, platinum is also known as. Friend जो प्लेटिनम है उसे हम और किस नाम से जानते हैं? तो आंसर इसका व्हाइट गोल्ड के नाम से हम प्लेटिनम को जानते हैं। और फ्रेंड जो प्लेटिनम होता है इसका सिंबल होता है पी टी। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री कर लेते हैं, which gas is used by sea divers for breathing. Friend जो जो गोताखोर होते हैं, जो पानी के अंदर जाते हैं, समुद्र के अंदर जाते हैं, वो ब्रीदिंग में सांस लेने के लिए किस गैस का यूज़ करते हैं? तो आंसर है ऑक्सीजन का यूज़ करते हैं। फ्रेंड्स साथ में उसमें हीलियम को भी मिक्स करते हैं। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन एग्जाम में ऐसे ही पूछा जा सकता है कि जो गोताखोर होते हैं, जो सी डाइवर्स होते हैं, वो ऑक्सीजन में और कौन सी गैस को मिक्स करते हैं? तो आपका आंसर होगा हीलियम को मिक्स करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर कर लेते हैं, which substance used in cancer treatment. वह कौन सा सब्सटेंस है जो कि कैंसर ट्रीटमेंट में यूज़ करते हैं? तो आंसर कोबाल्ट का जो आइसोटोप सिक्सटी होता है, मतलब कोबाल्ट सिक्सटी जो होता है वो हम यूज़ करते हैं कैंसर ट्रीटमेंट में। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव कर लेते हैं, name the purest form of iron. Friend जो आयरन होता है उसका प्योरेस्ट फॉर्म कौन सा है? तो आंसर है जो राउट आयरन है ये प्योरेस्ट फॉर्म है आयरन का। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें आयरन की, इसका जो सिंबल होता है वो होता है एफ ई। क्वेश्चन थर्टी सिक्स कर लेते हैं, which type of coal is best quality. Friend कोयले का वह कौन सा टाइप है जो कि सबसे बेस्ट क्वालिटी का होता है? तो आंसर इसका जो एंथ्रासाइट कोयला होता है ये सबसे बेस्ट क्वालिटी का कोयला होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन कर लेते हैं, नेम द लाइटेस्ट मेटल. वह कौन सा मेटल है जो कि सबसे ज़्यादा लाइटेस्ट है, मतलब हल्का है? तो आंसर है लिथियम। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें लिथियम की, इसका सिंबल होता है एल आई। क्वेश्चन थर्टी एट कर लेते हैं, which mirror is used in motor vehicles. Friend जो हम अपनी स्कूटी चलाते हैं या कार चलाते हैं या बाइक चलाते हैं, पीछे देखने के लिए कौन सा मिरर यूज़ होता है? तो आंसर है कन्वेक्स मिरर जो होता है वो as a rear view image use होता है। आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि रियर व्यू इमेज जो हम बाइकों में या फिर स्कूटर में या कार में यूज़ करते हैं वो कौन सा मिरर होता है? तो आपका आंसर होगा कन्वेक्स मिरर होता है। क्वेश्चन थर्टी नाइन कर लेते हैं, which chemical is used in nail polish remover. Friend जो गर्ल्स अपने नाखून को का जो नेल पॉलिश होता है उसको रिमूव करने के लिए वो कौन सा केमिकल यूज़ करती हैं? तो आंसर है एसीटोन यूज़ करती हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी करते हैं, which element in the solar system has highest density. Friends वो कौन सा प्लेनेट है हमारे सोलर सिस्टम में जो कि जिसकी डेंसिटी सबसे ज़्यादा है? तो आंसर है जो हमारा प्लेनेट अर्थ है उसकी डेंसिटी सबसे ज़्यादा है। फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए जो हमारा सोलर सिस्टम है उसमें कुल मिला के एट प्लेनेट है। नंबर वन पे आता है मरकरी, यहाँ पे लिख देता हूँ। दूसरे नंबर पे आता है फ्रेंड्स वीनस, फिर आता है हमारा अर्थ, फिर आता है हमारा, फिर आता है मार्स, फिर आता है जुपिटर, फिर आता है सैटर्न, फिर आता है यूरेनस, फिर आता है नेपट्यून। फ्रेंड्स ये एट प्लैनेट हो गए, ठीक है। मैं नंबरिंग कर देता हूँ, नंबर वन पे मरकरी, फिर वीनस, फिर अर्थ, फिर मार्स, फिर जुपिटर, फिर Saturn, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune. Friends ये हो गए हमारे एट प्लैनेट, ठीक है। आप फ्रेंड्स आपसे एग्जाम में ये पूछा जाएगा कि हमारे सोलर सिस्टम में वह कौन सा प्लैनेट है जो सबसे ज़्यादा छोटा है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ स्मॉलर प्लैनेट, तो फ्रेंड्स वो है मरकरी। आपसे फ्रेंड्स ये पूछा जाएगा एग्जाम में कि वह कौन सा प्लैनेट है जो कि सन के चारों तरफ चक्कर लगाने में 88 डेज लेता है, तो आपका आंसर होगा मरकरी, ठीक है। अब फ्रेंड्स आते हैं हम वीनस, जो कि सेकंड प्लैनेट है। आपसे एग्जाम में ये पूछा जाएगा कि वह कौन सा प्लैनेट है जिसे कि हम मॉर्निंग स्टार या वी या हम इवनिंग स्टार बोलते हैं, तो आपका आंसर होगा वीनस। आपसे ये पूछा जाएगा कि वह कौन सा प्लैनेट है जो कि ब्राइटेस्ट प्लैनेट है हमारे सोलर सिस्टम में, तो आपका आंसर होगा वीनस, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स थर्ड नंबर पर आता है हमारा अर्थ। आपसे एग्जाम में फ्रेंड्स ये पूछा जाएगा कि वह कौन सा प्लैनेट है जहाँ पे लाइफ एग्जिस्ट करती है, तो आपका आंसर होगा अर्थ। और फ्रेंड्स वह कौन सा प्लैनेट है जहाँ पे वाटर साइकिल अवेलेबल है, तो आपका आंसर होगा अर्थ। नेक्स्ट है फोर्थ मार्स। फ्रेंड्स हमसे एग्जाम में ये पूछा जाएगा कि वह कौन सा प्लैनेट है जो कि रेड प्लैनेट है, तो आपका आंसर होगा जो मार्स है उसको हम रेड प्लैनेट कहते हैं। यहाँ पे लिख देता हूँ। फिर जो भी क्वेश्चन आप एग्जाम में बन सकते हैं नेक्स्ट वो सभी आपको मैं करवा रहा हूँ, ठीक है। फिफ्थ नंबर पे आता है जुपिटर। फ्रेंड्स आपसे एग्जाम में ये पूछा जाएगा कि कौन सा प्लैनेट है जो कि सबसे बड़ा है हमारे सोलर सिस्टम में, तो आपका आंसर होगा जुपिटर। यहाँ पे लिख देता हूँ बिगेस्ट। और फ्रेंड्स आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि वह कौन सा प्लैनेट है जिसके पास सबसे ज़्यादा सैटेलाइट है, तो आपका आंसर होगा जुपिटर, ठीक है। आपसे एग्जाम में ये पूछा जाएगा कि सबसे बड़ा सैटेलाइट जो गैनीमेड है वो कौन से कौन से प्लैनेट के पास है, तो आपका आंसर होगा जुपिटर के पास है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स आता है सैटर्न, फिर उसके आता है यूरेनस, फिर आता है नेपट्यून, ठीक है। बाकी जो भी क्वेश्चंस, बाकी फ्रेंड्स मैंने आपके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाई हुई है सोलर सिस्टम के ऊपर, उसमें मैंने आपको हंड्रेड से ज़्यादा क्वेश्चंस करवाए हैं, तो फ्रेंड्स वो वीडियो भी जरूर देख लेना आप। क्वेश्चन फोर्टी वन कर लेते हैं, the temperature of the sun is measured by which instrument. जो सन, सन का जो टेम्परेचर होता है, काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर है, उसको किस इंस्ट्रूमेंट से मेजर करते हैं, तो आंसर इसका पायरोमीटर से मेजर करते हैं। क्वेश्चन फोर्टी टू कर लेते हैं, why insects can move on the surface of water without sinking. Friends आपने देखा होगा कि कोई भी जो छोटे छोटे कीड़े होते हैं वो अगर पानी की सरफेस पे गिर जाते हैं वो उसके ऊपर तैरते रहते हैं लेकिन डूबते ही नहीं हैं, उसका रीज़न क्या होता है, तो आंसर इसका due to surface tension of water. और फ्रेंड्स एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है कि आपसे पूछा जाएगा कि जो नीडल होता है, जो सुई होती है, वो कभी भी पानी के ऊपर तैरती रहती है लेकिन डूबती नहीं है, उसका आंसर भी ये होगा due to surface tension of water. Question forty three कर लेते हैं, what is the working principle of washing machine. Friends हम अपने घरों में जो कपड़े धोने के लिए वॉशिंग मशीन यूज़ करते हैं वो किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है, तो आंसर है सेंट्रीफ्यूगेशन प्रिंसिपल पे वर्क करता है washing machine. Question number forty five कर लेते हैं, फोर्टी फोर कर लेते हैं, name the moderator used in the nuclear reactor. Nuclear reactor में हम मॉडरेटर कौन सा यूज़ करते हैं, तो आंसर इसका ग्रेफाइट यूज़ करते हैं न्यूक्लियर रिएक्टर में। फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए कि न्यूक्लियर रिएक्टर होता क्या है, इस पर काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो मैं आपको बता देता हूँ। फिर जो न्यूक्लियर रिएक्टर होता है ये बेसिकली न्यूक्लियर रिएक्शन को स्टार्ट करता है कंट्रोल्ड वे में। फ्रेंड्स मैंने आपको क्या बताया कि न्यूक्लियर रिएक्शन को स्टार्ट करता है लेकिन कंट्रोल्ड वे में, ठीक है। और फ्रेंड्स जो न्यूक्लियर रिएक्शन होता है ना वो मेनली दो टाइप्स के होते हैं, यहाँ पर लिख देता हूँ। न्यूक्लियर रिएक्शन जो होता है वो मेनली टू टाइप्स के होते हैं, न्यूक्लियर फ्यूज़न, यहाँ पर लिख देता हूँ न्यूक्लियर फ्यूज़न रिएक्शन दूसरा होता है न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन। फ्रेंड जितनी भी आपको मैं एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ सारे आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इस पे से भी काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। फ्रेंड देखो जो न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन है ये मैंने आपको ऊपर बताया कि ये सन पे जो एनर्जी प्रोड्यूस होती है वो न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन से होती है। और उसके बाद हम बात करते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन की। फ्रेंड इस रिएक्शन को हम चेन रिएक्शन भी बोलते हैं। आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि किस रिएक्शन को हम चेन रिएक्शन बोलते हैं, तो आपका आंसर होगा न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन को बोलते हैं। फ्रेंड्स ये जो न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन पे इस पर क्वेश्चन और भी बनता है। आपसे एग्जाम में ये पूछा जाएगा कि न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन को स्टार्ट करने के लिए हम किससे हिट करवाते हैं, तो आपका आंसर होगा न्यूट्रॉन को हिट, न्यूट्रॉन को हम हिट करवाते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन को स्टार्ट करने के लिए। ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये। क्वेश्चन 45 कर लेते हैं, what is the unit of loudness. ये लाउडनेस की यूनिट क्या होती है? ज़्यादातर आपको एग्जाम में डेसिबल दिया होगा फ्रेंड्स, पर किसी किसी एग्जाम में फ़ोन भी दिया हुआ दिया हुआ मिला है और बेल भी दिया हुआ मिला है। तो फ्रेंड्स आप ये तीनों लर्न कर लेना। लाउडनेस की यूनिट होती है डेसिबल, फ़ोन और बेल। ज़्यादातर आपको 99% मिलेगा डेसिबल। क्वेश्चन नंबर 46 कर लेते हैं, in computer one byte is equal to how many bits. One byte की वैल्यू कितनी होती है? तो आंसर इसका 8 बिट्स होती है। क्वेश्चन 47 कर लेते हैं, one terabyte T B is equal to how many gigabyte. तो इसका आंसर है one T B is equal to one zero two four G B. यहाँ पे लिख देता हूँ one T B is equal to one zero two four G B. Question forty eight कर लेते हैं, binary number system consist of. जो बाइनरी नंबर सिस्टम होता है वो वो किसका होता है? तो आंसर इसका zero and one only. Question forty nine कर लेते हैं, which software allows user to use internet. वह कौन सा सॉफ्टवेयर होता है जो यूजर्स को अलाउ करता है कि हम इंटरनेट को यूज़ कर सकते हैं? तो आंसर इसका ब्राउज़र। जैसे फ्रेंड्स क्रोम हो गया, गूगल क्रोम हो गया, ये भी ब्राउज़र है। मोजिला हो गया, ये भी ब्राउज़र है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, what is the full form of T C P. T C P का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आंसर इसका ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल जो है वो टी सी पी का फुल फॉर्म होता है। फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आ रही है तो अपने वीडियो को लाइक जरूर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसको आप शेयर करिए अपने फैमिली में, अपने फ्रेंड सर्कल में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन का लेते हैं, what is the full form of modem. Friend जो हम इंटरनेट चलाने के लिए मॉडम यूज़ करते हैं इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो आंसर इसका मॉड्यूलेटर, डी मॉड्यूलेटर जो होता है वो मॉडम का फुल फॉर्म होता है। क्वेश्चन नंबर 52 कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट है ये, how the display size of monitor is measured. Friend जो हमारे Computer का जो मॉनिटर होता है या आप बोलो हमारा जो मोबाइल फ़ोन की जो स्क्रीन होती है उसके डिस्प्ले साइज़ को हम कैसे मेजर करते हैं? तो आंसर इसका डायगोनली मेजर करते हैं। मैं आपको फिगर से समझाता हूँ। फ्रेंड सपोज करो ये हमारा Computer है, Computer की स्क्रीन है, ठीक है। हम कभी भी इस स्क्रीन को ऐसे मेज़र नहीं करेंगे, ये गलत है। ना कभी हम इसको ऐसे मेज़र करेंगे, ये भी गलत है। हम हमेशा फ्रेंड जो Computer की स्क्रीन होती है ना वो हमेशा हम डायगोनली मेज़र करेंगे। मैं आपको बताता हूँ कैसे मेज़र करते हैं। फ्रेंड देखो इस कोने से लेके इस कोने तक ये जो डायगोनल होता है ना फ्रेंड्स, यहाँ से हम मेज़र करते हैं कि कितने इंच का हमारा Computer है या कितने इंच का हमारा मोबाइल है।
क्वेश्चन 53 कर लेते हैं, how the measure, how to measure the resolution of printer. Friends printer का जो प्रिंटिंग क्वालिटी है उसको हम कैसे मेजर करते हैं? तो आंसर इसका डीपीआई में मेजर करते हैं प्रिंटर की क्वालिटी को। फ्रेंड्स जो डीपीआई होता है इसका फुल फॉर्म होता है डॉट्स पर इंच। यहाँ पर लिख देता हूँ डॉट्स पर इंच जो है वो डीपीआई का फुल फॉर्म होता है। क्वेश्चन 54 कर लेते हैं, what is the full form of virus. Friend जो हमारे Computer में वायरस आ जाता है जो कि एक अनवांटेड प्रोग्राम होता है, उसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो आंसर इसका vital information resource under siege जो है ये वायरस का फुल फॉर्म है। ठीक है फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, एग्जाम में कई बार पूछा गया है। क्वेश्चन 55 कर लेते हैं, physical components of a computer system is called as. फिर जो फिजिकल कंपोनेंट होता है Computer का उसे हम क्या बोलते हैं? तो आंसर है हार्डवेयर बोलते हैं फिजिकल कंपोनेंट जो होते हैं Computer के। क्वेश्चन 56 कर लेते हैं, what is the full form of LAN. LAN का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आंसर है लोकल एरिया नेटवर्क जो होता है वो लैन का फुल फॉर्म होता है। फ्रेंड्स आपसे वैन का फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है और मैन का फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है एग्जाम में। तो फ्रेंड्स जो वैन होता है उसका फुल फॉर्म होता है वाइड एरिया नेटवर्क, और जो फ्रेंड्स जो मैन होता है उसका फुल फॉर्म होता है metropolitan area network. Question 57 कर लेते हैं, debugging tool in a computer is mainly use for which purpose. Friends computer में हम डीबगिंग टूल यूज़ करते हैं, वो किस पर्पस के लिए यूज़ करते हैं? तो आंसर है to remove error and bug in a computer. Computer में जो एरर आ जाता है और जो बग आ जाता है उसको रिमूव करने के लिए हम डीबगिंग टूल को यूज़ करते हैं। क्वेश्चन 58 कर लेते हैं, which part of computer is called as brain of computer. Computer का कौन सा पार्ट है जिसे कि हम ब्रेन ऑफ Computer कहते हैं? तो आंसर इसका सीपीयू होता है, उसको हम ब्रेन ऑफ Computer बोलते हैं। जो सीपीयू होता है इसका फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। यहाँ पर लिख देता हूँ सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जो होता है वो सीपीयू का फुल फॉर्म होता है। क्वेश्चन 59 कर लेते हैं, how many layers are present in OSI model. OSI model में कितने लेयर्स होते हैं? तो आंसर इसका 7 लेयर होते हैं ओएसआई मॉडल में। अपन जो ओएसआई है इसका फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसका फुल फॉर्म होता है ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन। यहाँ पे लिख देता हूँ ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन, इसका फुल फॉर्म होता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। क्वेश्चन नंबर 60 कर लेते हैं, which language is used by computer to process data. Computer कौन सा लैंग्वेज यूज करता है किसी भी डाटा को प्रोसेस करने के लिए? तो आंसर है इसका बाइनरी लैंग्वेज, जो कि 0 और 1 की फॉर्म में होता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाएगा कि जो बाइनरी नंबर होता है किस फॉर्म में होता है, 0 और 1 की फॉर्म में होता है। क्वेश्चन 61 कर लेते हैं, what is the full form of G U I. G U I का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आंसर इसका graphical user interface. Question number 62 कर लेते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये भी। Web page are are written using which programming language. जो वेब पेज होता है वो किस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को यूज़ करके लिखा जाता है? तो आंसर इसका एच टी एम एल को यूज़ करके वेब पेजेस लिखे जाते हैं। और फ्रेंड्स जो एच टी एम एल है इसका फुल फॉर्म भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसका फुल फॉर्म होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। यहाँ पे लिख देता हूँ हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज जो है वो एच टी एम एल का फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। In which form data is stored in computer. Computer में जो डाटा स्टोर होता है वो किस फॉर्म में होता है? तो आंसर इसका बाइनरी फॉर्म में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the full form of A D S L in computer network. A D S L का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आंसर इसका असिमेट्रिक डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन जो है वो ए डी एस एल का फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है name the method by which computers manipulate data into information. वह कौन सा मेथड होता है जो कि जो Computer यूज़ करता है किसी भी डाटा को मैनिपुलेट करने करने के लिए इन्फॉर्मेशन में? तो आंसर इसका प्रोसेसिंग कहते हैं उसको। What is the full form of O C R. O C R का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आंसर इसका ऑप्टिकल करेक्टर रिकॉग्नाइजेशन जो होता है वो ओ सी आर का फुल फॉर्म होता है। क्वेश्चन सिक्सटी सेवन कर लेते हैं। In computer terminology changing Windows seven operating system to Window ten is called. तो आंसर इसका अपग्रेड कहते हैं हम विंडो सेवन को विंडो टैब टेन में अपग्रेड करना। क्वेश्चन सिक्सटी एट कर लेते हैं। जी आई जी ओ का फुल फॉर्म क्या होता है? What is the full form of G I G O? तो आंसर इसका garbage in garbage out. Next question है what is the main advantage of of using fibre optics data transmission. तो राइट आंसर है fast data transmission rate. Next question है a series of instruction by which computers work properly are called. Friends वो कौन से इंस्ट्रक्शन होते हैं जिससे कि Computer वर्क करता है? तो आंसर इसका उसको हम प्रोग्राम्स कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the other name of junk email. Junk email का दूसरा नाम क्या है? तो आंसर है स्पैम। नेक्स्ट क्वेश्चन है in computer what is the full form of A L U. A L U का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आंसर इसका अर्थमेटिक एंड लॉजिकल यूनिट जो होता है वो ए एल यू का फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है name the web browser developed by the Google. Google के द्वारा बनाया गया वेब ब्राउजर कौन सा है? तो आंसर इसका जो गूगल क्रोम है वो वेब ब्राउजर बनाया गया है गूगल के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is who is known as father of computer science. Computer science के पिता किन्हें कहा जाता है? तो आंसर इसका जो एलन ट्यूरिंग है उन्हें Computer साइंस का पिता कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पेंसिलिन इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम। जो पेंसिलिन होता है वो किससे ऑब्टेन होता है? तो आंसर इसका फंगस से ऑब्टेन होता है पेंसिलिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है where is where is pituitary gland is located. Pituitary gland जो है वो वो बॉडी हमारी बॉडी में कहाँ पर होता है? तो आंसर इसका ब्रेन में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है how the age of tree is determined. किसी भी ट्री की जो एज होती है वो कैसे डिटरमाइन की जाती है? तो आंसर इसका उसके जो ग्रोथ रिंग होती है उससे हम जो ट्री होता है उसकी एज को डिटरमाइन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है name the hardest material in human body. हमारे बॉडी के अंदर सबसे जो हार्डेस्ट मटेरियल होता है वो कौन सा होता है? तो आंसर इसका जो इनेमल होता है वो हार्डेस्ट मटेरियल है हमारे बॉडी के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the other name of wind pipe. Wind pipe का दूसरा नाम क्या होता है? तो आंसर इसका ट्रैचिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the normal blood pressure of human. Human का जो नॉर्मल ब्लड प्रेशर होता है वो कितना होता है? तो आंसर इसका one twenty by eighty M M of H G जो है ह्यूमन का ब्लड प्रेशर है नॉर्मल। नेक्स्ट क्वेश्चन है what which type of mosquito causes malaria. जो मलेरिया होता है वो किस टाइप की, की जो मच्छर काटने से होता है? तो आंसर इसका जो फीमेल एनोफिल्स होती हैं वो मलेरिया को स्प्रेड करती हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है female sex hormone are called. Female का जो सेक्स हार्मोन होता है उसे हम क्या बोलते हैं? तो आंसर है एस्ट्रोजन बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है male sex hormone is called. Male का जो सेक्स हार्मोन होता है उसे हम क्या बोलते हैं? तो आंसर इसका टेस्टोस्टेरोन बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है study of tissue is called. Study tissue की स्टडी को क्या बोला जाता है? तो आंसर इसका हिस्टोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है nucleus of an atom consist of. तो आंसर इसका न्यूट्रॉन्स एंड प्रोटॉन्स होते हैं न्यूक्लियस के अंदर। फ्रेंड्स आपसे एग्जाम में ये पूछा जाएगा कि एटम के अंदर क्या होता है, तो आपको पता होना चाहिए कि प्रोटॉन होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं और न्यूट्रॉन होते हैं, ठीक है। बट यहाँ पे आया था कि न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है, तो आपका आंसर होगा न्यूट्रॉन्स और प्रोटॉन्स होते हैं न्यूक्लियस के अंदर। आपसे एग्जाम में फ्रेंड्स पूछा जाएगा कि जो न्यूट्रॉन्स होता है इस पर कौन सा चार्ज होता है, तो आपको पता होना चाहिए कि नो चार्ज। आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि प्रोटॉन पे कौन सा चार्ज होता है, तो आपको पता होना चाहिए कि पॉजिटिव चार्ज होता है, और जो इलेक्ट्रॉन होता है उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है, ठीक है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है one barrel of oil approximately equal to how much litre. जो वन बैरल होता है उसकी वैल्यू कितने लीटर होती है? तो आंसर है 159 लीटर होती है। और फ्रेंड्स एग्जाम में क्वेश्चन और भी पूछा जाता है कि जो वन हॉर्स पावर होता है यानी कि वन एच पी होता है, इसकी वैल्यू कितनी होती है? तो आपका आंसर होगा सेवन फोर्टी सिक्स वाट होती है वन एच पी की वैल्यू। नेक्स्ट क्वेश्चन है which instrument is use to measure depth of ocean. किसी भी समुद्र की गहराई को मापने के लिए किस इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग होता है? तो आंसर इसका फैदोमीटर इंस्ट्रूमेंट का यूज होता है डेप्थ ऑफ ओशन को मेजर करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है name the strongest force in nature. Nature के अंदर, नेचर में सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स कौन सा है? तो आंसर है न्यूक्लियर फोर्स जो है वो नेचर का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स है। आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि वीकेस्ट फोर्स कौन सा है, तो आपको पता होना चाहिए जो वीकेस्ट फोर्स है वो ग्रेविटेशनल फोर्स है। यहाँ पे लिख देता हूँ, जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो वीकेस्ट फोर्स है जो कि हमारा अर्थ एग्जर्ट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है why does a liquid drop tend to assume a spherical shape. Friends आपने देखा होगा कि जब भी बारिश होती है उसकी जो बूंदें होती हैं वो स्फेरिकल शेप में होती है, मतलब गोल शेप में होती है। इसका रीज़न क्या है? तो आंसर इसका टू मिनिमाइज सरफेस टेंशन। इस कारण से, मतलब सरफेस टेंशन के कारण जो लिक्विड ड्रॉप होते हैं वो स्फेरिकल शेप में होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the direction of magnetic field within a magnet is. Friend जो मैग्नेटिक फील्ड की जो डायरेक्शन होती है मैग्नेट के अंदर वो कहाँ पे क्या से होती है? तो answer from south to north. Friends figure से समझाता हूँ आपको। सपोज करो फ्रेंड्स ये बार मैग्नेट है, दो पोल होते हैं बार मैग्नेट के, साउथ और नॉर्थ, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड की जो डायरेक्शन होगी ना मैग्नेट के अंदर, यहाँ पूछा गया था विद इन अ मैग्नेट, तो आपको पता होना चाहिए वो साउथ टू नॉर्थ होती है, ठीक है, इस डायरेक्शन में होती है। लेकिन मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन जो मैग्नेट के बाहर होगी ना फ्रेंड्स वो हमेशा नॉर्थ टू साउथ होगी। यहाँ पे बना के बताता हूँ, नॉर्थ टू साउथ हो गई, ठीक है, नॉर्थ टू साउथ, ठीक है। ये आपने ध्यान रखना है कि अंदर होगी साउथ टू नॉर्थ, बाहर होगी नॉर्थ टू साउथ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the full form of PDF है। जो हम डॉक्यूमेंट यूज़ करते हैं पीडीएफ डॉक्यूमेंट, उसमें जो पीडीएफ वर्ड होता है उसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो आंसर है पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट जो है वो पीडीएफ का फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है why firewall is used in communication network और सिस्टम। फ्रेंड्स हम अपने Computer में फायरवॉल यूज़ करते हैं, उसका मेन रीज़न क्या है? तो आंसर इसका अनऑथराइज्ड अटैक से बचने के लिए हम फायरवॉल को यूज़ करते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है which memory is called as non volatile memory in computer. Computer का वह कौन सा मेमोरी है जिसे कि हम नॉन वोलेटाइल मेमोरी कहते हैं? तो आंसर इसका जो रोम होता है, ठीक है, जिसका फुल फॉर्म होता है रीड ओनली मेमोरी, इसको हम नॉन वोलेटाइल मेमोरी कहते हैं। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए Computer की कौन सी मेमोरी है जिसे कि हम वोलेटाइल मेमोरी कहते हैं, तो आपका आंसर होगा रैम। फ्रेंड देखो नॉन वोलेटाइल का मतलब ये होता है कि अगर हमारे Computer में कोई भी डाटा पड़ा हुआ है, अगर लाइट चली जाती है तो जो डाटा है वो एज इट इज़ रहेगा रोम में, लेकिन अगर रैम में कोई डाटा है तो फ्रेंड्स अगर लाइट चली जाएगी तो डाटा क्या है डिलीट हो जाएगा, ठीक है, इसलिए हम उसको कहते हैं वोलेटाइल। नेक्स्ट क्वेश्चन है which which was the first mechanical computer design by Charles Babbage. Friend Charles Babbage ने जो सबसे पहला जो मैकेनिकल Computer बनाया था उसका नाम क्या था? तो आंसर इसका analytical analytical engine. Next question है what is the full form of A S C I I. A S C I I का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आंसर है American standard code for information interchange जो है वो ए एस सी आई आई का फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है in computer terminology failure in the kernel is called. Computer terminology में जो कर्नल का फेल हो जाना उसे क्या कहा जाता है? तो आंसर इसका क्रैश कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है in which generation of computer transistor were used. किस जनरेशन में ट्रांजिस्टर का यूज़ किया गया था Computer को बनाने में? तो आंसर है सेकेंड जनरेशन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है which process creates a smaller file that is faster to transfer over the internet. Friends वो कौन सा प्रोसेस होता है Computer में जिससे कि जो बड़ी फाइल्स होती हैं उसको हम छोटी फाइल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं, जिस कारण से जो डाटा है वो इंटरनेट पे जल्दी अपलोड हो जाता है। तो आंसर इसका कंप्रेशन प्रोसेस कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which instrument is use to measure altitudes in aircraft. वो कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जिससे कि हम एयरक्राफ्ट का एल्टीट्यूड नापते हैं? तो आंसर इसका अल्टीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है dialysis is a treatment if a person is suffering from. Dialysis जो होता है वो किस पर्सन को दिया जाता है? तो आंसर इसका जिस इंसान का किडनी फेल हो जाता है उसे हम डायलिसिस दिया देते हैं। इज खैबर पास सिचुएटेड? जो खैबर पास है वो कहाँ पर है? तो आंसर इसका पाकिस्तान में है Khyber pass. Question number two, the instrument used in measuring the distance covered by vehicle. Friends वो हम कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं कि कोई भी जो व्हीकल्स है वो कितनी डिस्टेंस चली है? तो आंसर है उसको हम ओडोमीटर बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर 103 कर लेते हैं, name the outermost layer of earth. जो अर्थ है हमारा उसका जो आउटर मोस्ट लेयर होता है उसे हम क्या बोलते हैं? तो आंसर इसका उसको हम क्रस्ट बोलते हैं। फ्रेंड्स अगर यहाँ पे मैं आपको अर्थ बना के बताऊँ, अर्थ ऐसा होता है स्फेरिकल शेप में, इसका जो आउटर लेयर है उसको हम बोलते हैं क्रस्ट, अंदर वाला जो फ्रेंड्स लेयर है उसको हम बोलते हैं मेंटल, और फ्रेंड्स जो अंदर वाली लेयर होती है उसको हम बोलते हैं कोर। फ्रेंड्स ये तीन मेन लेयर है अर्थ का। नेक्स्ट क्वेश्चन है who coined the term radioactivity. जो रेडियो एक्टिविटी टर्म है उसे किसने दिया था? तो आंसर इसका जो मैडम क्यूरी थी उन्होंने रेडियो एक्टिविटी टर्म दिया था। फ्रेंड्स अगर हम बात करें रेडियो एक्टिविटी की, इसकी यूनिट आपसे एग्जाम में पूछी जाती है, इसकी यूनिट है क्यूरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है blood group is discovered by whom. फिर जो ब्लड ग्रुप है उसे किसने डिस्कवर किया था? तो आंसर इसका जो कार्ल लैंडस्टीनर थे इन्होंने ब्लड ग्रुप को डिस्कवर किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है who blood which blood group is called universal donor. Friends वो कौन सा ब्लड ग्रुप है जिसे कि हम यूनिवर्सल डोनर बोलते हैं, मतलब वो किसी भी ब्लड ग्रुप को अपना ब्लड दे सकता है। तो आंसर इसका ब्लड ग्रुप ओ जो होता है उसे हम यूनिवर्सल डोनर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which blood group is called universal receiver. वह कौन सा ब्लड ग्रुप है जिसे कि हम यूनिवर्सल रिसीवर कहते हैं? तो आंसर इसका ब्लड ग्रुप जो ए बी होता है उसको हम यूनिवर्सल रिसीवर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है if a computer has more than one processor then it is known as. Friends अगर Computer के पास एक से ज़्यादा प्रोसेसर है तो उसे हम क्या बोलते हैं? तो आंसर इसका उसे हम बोलते हैं मल्टी प्रोसेसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है if a computer can not boot then it does not have. Friends अगर Computer बूट नहीं करता तो Computer के पास क्या नहीं होगा? तो आंसर इसका ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होगा, तो Computer बूट नहीं करेगा। नेक्स्ट है how many bit is used by the I P V six address. जो I P V six address होता है उसमें कितने बिट यूज़ होते हैं? तो आंसर है 128 बिट यूज़ होते हैं। और फ्रेंड्स अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि जो आई पी वी फोर होता है उसमें कितने बिट यूज़ हो जाते हैं, तो आपका आंसर होगा फ्रेंड जो आई पी वी फोर होता है उसमें 32 बिट यूज़ होते हैं। नेक्स्ट है what is the full form of C MOS. C MOS का फुल फॉर्म क्या होता है? राइट आंसर है complementary metal oxide semiconductor C MOS का फुल फॉर्म है। नेक्स्ट है who invented the W W W. W W W को किसने इन्वेंट किया था? राइट आंसर है टिम बर्नर्स ली ने डब्ल्यू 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 को इन्वेंट किया था। नेक्स्ट है name the operating system is developed by Apple. Friend जो एप्पल कंपनी है उसके द्वारा बनाया गया जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो कौन सा है? तो आंसर है मैक ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो एप्पल कंपनी द्वारा बनाया गया है। नेक्स्ट है what is the full form of WiFi. Friend जो हम जो हम नेट यूज़ करने के लिए वाईफाई यूज़ करते हैं उसमें जो वर्ड वाईफाई है इसका फुल फॉर्म क्या होता है? राइट आंसर है वायरलेस फिडेलिटी जो है वाईफाई का वाईफाई का फुल फॉर्म है। नेक्स्ट है what is the default extension of the file created in M S Word. M S Word में जो फाइल क्रिएट करते हैं उसकी जो एक्सटेंशन होती है वो क्या होती है? तो आंसर इसका डॉट डी ओ सी। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें एम एस वर्ड 2010 की, उसका जो एक्सटेंशन होता है फ्रेंड्स वो होता है dot D O C X. Next है in a computer malicious software is called. Computer में जो मलेशियस सॉफ्टवेयर होता है उसे हम क्या बोलते हैं? तो आंसर है मालवेयर बोलते हैं। नेक्स्ट है which key is use to capture screen of the current desktop. Current desktop की जो स्क्रीन होती है उसको कैप्चर करने के लिए, मतलब स्क्रीनशॉट लेने के लिए हम क्या की यूज़ करते हैं? तो आंसर है P R T S C R button दबाते हैं। फ्रेंड्स ये जो P R T S C R जो बटन है फ्रेंड्स ये जो एफ ट्वेल्व जो होता है, एफ ट्वेल्व जो की होता है हमारे कीबोर्ड में उसके साइड में होता है। नेक्स्ट है name the name the first graphical web browser. जो पहला ग्राफिकल वेब ब्राउजर था वो कौन सा था? तो आंसर है मोज़ाइक जो था वो पहला ग्राफिकल वेब ब्राउजर था। क्वेश्चन नंबर 119 कर लेते हैं। In computer your position in the text is shown by. Computer में जो हमारे टेक्स्ट में जो हमारी पोजीशन होती है वो कहाँ से कैसे शो होती है? तो आंसर इसका ब्लिंकर से हमारी पोजीशन शो होती है टेक्स्ट में।
नेक्स्ट है in in keyboard control alt and shift key are called. Keyboard में जो कंट्रोल अल्ट और शिफ्ट की यूज होता है उसे हम क्या बोलते हैं? तो आंसर इसका उसे हम मॉडिफायर बोलते हैं। नेक्स्ट है which element is use to make computer chips and IC. किस एलिमेंट का यूज होता है Computer का जो इंटीग्रेटेड सर्किट यानी आईसी होता है, चिप्स होता है, उसको बनाने में? तो आंसर है सिलिकॉन का यूज होता है। फ्रेंड्स अगर हम बात करें सिलिकॉन की, इसका सिंबल होता है एस आई। नेक्स्ट है what is the full form of URL. URL का फुल फॉर्म क्या होता है? राइट आंसर है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटेड जो है वो यूआरएल का फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट है computers on an internet are identified by. Friends कोई भी Computer जो इंटरनेट से जुड़ा होता है उसको हम कैसे आइडेंटिफाई करते हैं? तो आंसर है आईपी एड्रेस के द्वारा हम Computer को आइडेंटिफाई करते हैं वो जो इंटरनेट से जुड़ा होता है। नेक्स्ट है if a computer has more than one processor then it is. Computer के पास अगर एक से ज़्यादा प्रोसेसर है तो उसे हम क्या बोलेंगे? तो आंसर इसका उसे हम मल्टी प्रोसेसर बोलेंगे। नेक्स्ट है which function key is use to check spelling. कौन सा फंक्शन की यूज होता है स्पेलिंग को चेक करने के लिए? तो राइट आंसर है एफ सेवन फंक्शन की यूज होता है। नेक्स्ट है name the most common input device in computer. Computer में जो most common input device use होता है वो कौन सा होता है? तो आंसर है कीबोर्ड एंड माउस। नेक्स्ट है what is the full form of O M R. O M R का फुल फॉर्म क्या होता है? राइट आंसर है ऑप्टिकल मार्क रीडर जो है वो ओ एम आर का फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट है the pictorial pictorial representation of a program और the algorithm is known as. तो आंसर है फ्लो चार्ट जो होता है वो पिक्टोरिकल रिप्रेजेंटेशन होता है किसी भी प्रोग्राम का और एल्गोरिथम का। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं what is called as free of cost repair of software bug available at internet. Friends internet पे जो हमारे Computer में कोई सॉफ्टवेयर में बग आ जाए उसको अगर फ्री ऑफ कॉस्ट रिपेयर करवाना हो तो उसे क्या बोलते हैं? तो उसका आंसर है पैच बोला जाता है। नेक्स्ट है which network point that acts as an entrance to another network. Right answer है गेटवे। नेक्स्ट है in which type of memory contents were lost when the computer turns off. Friends अगर हमारे किसी किस मेमोरी में अगर हमारा डाटा पड़ा हो और अगर Computer बंद हो जाए तो वो डाटा जो है वो डिलीट हो जाएगा। तो आंसर है वोलेटाइल मेमोरी यानी कि रैम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is called as concentric circle on a disc. Disc के ऊपर जो कंसेंट्रिक सर्कल्स होते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? तो उसका आंसर है उसको हम ट्रैक बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the full form of NIC. NIC का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आंसर है नेटवर्क इंटरफेस कार्ड जो होता है वो एनआईसी का फुल फॉर्म होता है। 134 कर लेते हैं what is called the sharing of medium and its path by two or more device. दो और दो से ज़्यादा डिवाइस का मीडियम और पाथ शेयर करना उसे हम क्या बोलते हैं? तो आंसर इसका उसे हम मल्टीप्लेक्सिंग बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which function key is use to refresh the current window. Current window को रिफ्रेश करने के लिए किस फंक्शन की का यूज होता है? तो आंसर है एफ फाइव फंक्शन की का यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the full form of BCC. Computer terminology में जो बीसीसी होता है इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो उसका आंसर है ब्लाइंड कार्बन कॉपी बीसीसी का फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है encoding of electronic data into another form is called. तो आंसर इसका एनक्रिप्शन। फ्रेंड्स किसी भी इलेक्ट्रॉनिक डाटा का दूसरे फॉर्म में एनकोड करना उसे हम एनक्रिप्शन बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the full form of JPEG. Friends आपको पता होगा जो हमारी इमेज का जो फॉर्मेट होता है पीएनजी होता है, JPEG होता है। तो फ्रेंड्स उसमें JPEG का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आंसर है joint photographic expert group JPEG का फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है where is firmware stored in computer. Friends आपको पता होना चाहिए कि हमारा Computer में एक प्रोग्राम स्टोर होता है परमानेंटली, वो फर्म उसे हम फर्मवेयर कहते हैं और फ्रेंड्स ये रोम में स्टोर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है who is known as father of artificial intelligence. Father of artificial intelligence किसे कहा जाता है? तो आंसर है जॉन मैकार्थी को फादर ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अभी। नेक्स्ट है which command is use to go at the end of the page. कौन सा कमांड हम यूज़ करते हैं पेज के एंड पे जाने के लिए? तो आंसर है कंट्रोल प्लस एंड यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है which shortcut key is use to undo the last action in a document. Friends undo command कौन सा होता है? तो आंसर इसका कंट्रोल प्लस जो जेड होता है वो अंडू कमांड होता है। नेक्स्ट है the program which which are permanent store in a ROM is called. Friends वो कौन सा प्रोग्राम होता है जो कि रोम में परमानेंटली स्टोर होता है? तो मैंने आपको ऊपर ही बताया उसे हम फर्मवेयर बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which number system is use to store data and perform calculation. कौन सा नंबर सिस्टम कौन सा नंबर सिस्टम डाटा स्टोर करने के लिए और कैलकुलेशन परफॉर्म करने के लिए यूज़ होता है? तो आंसर इसका बाइनरी यूज़ होता है Computer में, जो कि जीरो एंड वन के फॉर्म में होता है, मैंने ऊपर भी बताया आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is called as the backbone of the world wide web. World wide web यानी कि डब्ल्यू डब्ल्यू का बैकबोन किसे कहा जाता है? तो आंसर है एच टी टी पी को डब्ल्यू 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 का बैकबोन कहा जाता है। नेक्स्ट है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये set of rules for transferring data over a network is called. Friends वो रूल जो रूल्स होते हैं किसी भी डाटा को ट्रांसफर करना नेटवर्क पे, उस रूल्स को क्या कहते हैं? तो आंसर इसका उसको हम प्रोटोकॉल कहते हैं। नेक्स्ट है which is the hottest planet in our solar system. हमारे सोलर सिस्टम में सबसे गर्म प्लेनेट कौन सा है? तो आंसर है वीनस। नेक्स्ट क्वेश्चन है name the planet emitting green light. वह कौन सा प्लेनेट है जो कि ग्रीन लाइट एमिट करता है? तो आंसर है यूरेनस। नेक्स्ट है name the planet which is known as morning star and evening star. कौन सा प्लेनेट है जिसे कि मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार कहा जाता है? तो आंसर इसका वीनस प्लेनेट को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which planet is called as red planet. वह कौन सा प्लेनेट है जिसे कि रेड प्लेनेट भी कहा जाता है? तो आंसर इसका मार्स प्लेनेट को रेड प्लेनेट कहा जाता है। नेक्स्ट है which planet is called the earth twins. वह कौन सा प्लेनेट है जिसे कि अर्थ की जुड़वा बहन कहा जाता है? तो आंसर है वीनस प्लेनेट को अर्थ की जुड़वा बहन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है ये भी, the light from the sun reaches the earth in about. Friend जो लाइट सन से अर्थ पे पहुंचती है वो कितना टाइम लेती है? तो आंसर है एट मिनट फिफ्टीन सेकेंड टाइम लेती है सन से अर्थ पे लाइट पहुंचने में। फ्रेंड्स कभी कभी ऑप्शन में आपको एट मिनट ट्वेंटी सेकेंड भी दिया हो सकता है, एट मिनट सिक्सटीन सेकेंड भी दिया हो सकता है, या आपको एट मिनट भी दिया हो सकता है अकेला एग्जाम है। फ्रेंड्स ये सारे ऑप्शन सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the surface temperature of the sun is estimated as. जो अर्थ का सरफेस टेम्परेचर होता है वो कितना होता है? तो आंसर है सिक्स थाउजेंड डिग्री सेल्सियस जो है वो अर्थ का सरफेस टेम्परेचर है। और फ्रेंड्स एग्जाम में आपसे क्वेश्चन और भी पूछा जाएगा कि जो मून से अर्थ पे जो मतलब लाइट आती है वो कितने देर में पहुंचती है, तो मैं बता देता हूँ आपको। तो फ्रेंड्स का आंसर है वन पॉइंट थ्री सेकेंड लगते हैं मून से अर्थ पे लाइट पहुंचने में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, which planet in our solar Which planet in our solar system has no moon. Friends वो कौन सा प्लेनेट है हमारे सोलर सिस्टम जिसके पास कोई मून नहीं है? तो आंसर इसका मरकरी। नेक्स्ट है asteroid revolve around the sun in between. Friend जो एस्टेरॉइड है वो जो सन के चारों तरफ चक्कर मारते हैं ये किस प्लेनेट के बीच में रिवॉल्व करते हैं? तो आंसर इसका मार्स और जुपिटर प्लेनेट के बीच में रिवॉल्व करते हैं एस्टेरॉइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है the Milky Way galaxy was first discovered by. Friend जो मिल्की वे गैलेक्सी है उसे किसने डिस्कवर किया था? तो आंसर है गैलीलियो ने सबसे पहले डिस्कवर किया था मिल्की वे गैलेक्सी के, जो कि हमारी गैलेक्सी का नाम है। नेक्स्ट है why the moon is showing its same face to the earth. Moon जो है अपना सेम फेस क्यों रखता है हमेशा अर्थ की तरफ? तो उसका आंसर the periods of rotation and revolution are the same. मतलब कि जो मून का पीरियड ऑफ रोटेशन है और जो रिवोल्यूशन है अर्थ के चारों तरफ वो सेम है। नेक्स्ट है what is pulsar in our solar system. हमारे सोलर सिस्टम में जो पल्सर हैं वो क्या होते हैं? तो आंसर है रैपिडली स्पिनिंग स्टार्स को पल्सर कहा जाता है। नेक्स्ट है which is the second nearest star to the earth after the sun. Sun के बाद सबसे नियरेस्ट स्टार जो है अर्थ के वो कौन सा है? तो आंसर है प्रॉक्सिमा सेंचुरी जो है वो सेकंड नियरेस्ट स्टार है अर्थ के। नेक्स्ट है the outermost layer of the sun is called. Earth जो सन का जो आउटरमोस्ट लेयर होता है उसे क्या बोलते हैं? तो आंसर इसका उसको हम कोरोना बोलते हैं। नेक्स्ट है name the river which crosses the equator twice. वह कौन सी नदी है जो कि इक्वेटर को दो बार क्रॉस करती है? तो आंसर है जो कॉन्गो नदी है वो इक्वेटर को दो बार क्रॉस करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है one degree latitude is equal to, one degree latitude की वैल्यू कितनी होती है? तो आंसर इसका 111 किलोमीटर्स वैल्यू होती है वन डिग्री लैटिट्यूड की। नेक्स्ट है which latitude divides India into two parts. वह कौन सा लैटिट्यूड है जो कि इंडिया को दो पार्ट में डिवाइड करता है? तो आंसर इसका 23.5 डिग्री लैटिट्यूड जो है वो इंडिया को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है और उसमें इस 23.5 डिग्री को हम ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहते हैं। नेक्स्ट है what is called as place of origin of earthquake. जहाँ पे भूकंप आता है उस प्लेस को क्या कहा जाता है? तो आंसर इसका फोकस कहा जाता है। नेक्स्ट है in which country Baikal lake is located. वह कौन सा देश है जहाँ पे बाइकाल लेक है? तो आंसर है रशिया में है। नेक्स्ट है name the country which has image of football in the flag. वह कौन सी कंट्री है जिसके झंडे के ऊपर फुटबॉल की फोटो है? तो आंसर है इसका ब्राज़ील। अगला क्वेश्चन है name the most abundant element present in sea water. समुद्र के पानी में सबसे ज़्यादा एलिमेंट पाया जाता है वो कौन सा होता है? तो आंसर है क्लोरीन पाया जाता है। नेक्स्ट है what is the international date line. International date line किसे कहते हैं? तो आंसर है it is a 180 degree longitude. जो 180 डिग्री लॉन्गिट्यूड होता है उसे इंटरनेशनल डेट लाइन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है name the planet which has maximum number of satellite. वह कौन सा प्लेनेट है जिसके पास सबसे ज़्यादा सैटेलाइट है? तो आंसर इसका जुपिटर प्लेनेट के पास। अगला क्वेश्चन है what is the meaning of term lithos lithosphere. Lithosphere का मतलब क्या होता है? तो आंसर इसका crust of the earth. Earth का जो आउटरमोस्ट लेयर होता है यानी जिसे हम क्रस्ट बोलते हैं उसे हम लिथोस्फीयर कहते हैं। नेक्स्ट है name the ocean in which Christmas Island is located. वह कौन सा ओशन है जहाँ पर क्रिसमस आइलैंड है? तो आंसर इसका इंडियन ओशन में है क्रिसमस आइलैंड। अगला क्वेश्चन है light year is use to measure which quantity. जो लाइट ईयर होता है वो किस क्वांटिटी को मेजर करने के लिए यूज़ होता है? तो आंसर इसका डिस्टेंस को मेजर करने के लिए लाइट ईयर यूज़ होता है। अगला क्वेश्चन है name the pass that connect the Srinagar to Leh. वह कौन सा पास है जो कि श्रीनगर को लेह से जोड़ता है? तो आंसर इसका जोजिला पास जो है वो श्रीनगर को लेह से जोड़ता है। अगला क्वेश्चन है which imaginary line almost divide India two into two equal parts. वह कौन सी इमेजिनरी लाइन है जो कि इंडिया को दो इक्वल पार्ट में बांटती है? तो मैंने आपको ऊपर बताया 23.5 और उसका नाम है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कि कर्क रेखा। अगला क्वेश्चन है हमारा on which river Baglihar dam is situated. कौन सी नदी के ऊपर बगलिहार डैम बना हुआ है? तो आंसर इसका चेनाब नदी के ऊपर बना हुआ है बगलिहार डैम। नेक्स्ट क्वेश्चन है how many islands are present in Lakshadweep. जो लक्षद्वीप यूनियन टेरिटरी है उसमें कितने आइलैंड्स हैं? तो आंसर इसका 36 आइलैंड है लक्षद्वीप में। यहाँ पर जो लक्षद्वीप है इसकी राजधानी है कवरत्ती, यहाँ पे लिख देता हूँ, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है what is the length of Indian coast line. India का जो कोस्टल एरिया है उसकी लंबाई कितनी है? तो आंसर इसका 7516 किलोमीटर जो है वो इंडिया की कोस्ट लाइन की लंबाई है। और फ्रेंड्स अगर आपको ऑप्शन में 7500 किलोमीटर दिया हो तो वो भी सही है। अगला क्वेश्चन है name the highest dam in India. India का सबसे जो ऊंचा डैम है वो कौन सा है? तो आंसर है जो टिहरी डैम है वो इंडिया का सबसे हाईएस्ट डैम। अगला क्वेश्चन है where is the Loktak lake is situated. जो लोकटाक लेक है वो कहाँ पर है? तो आंसर है मणिपुर में है लोकटाक लेक। अगला क्वेश्चन है river Narmada is originate from which place. में जो नर्मदा नदी है वो कहाँ से ओरिजिनेट होती है, मतलब कहाँ से निकलती है? तो आंसर है अमरकंटक से निकलती है नर्मदा नदी। अगला क्वेश्चन है name the river which is called as the sorrow of Bengal. वह कौन सी नदी है जिसे कि बंगाल का शोक कहा जाता है? तो आंसर है इसका जो दामोदर नदी है उसे बंगाल का शोक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है name the river which does not form an any delta. वह कौन सी नदी है जो कि डेल्टा नहीं बनाती? तो आंसर इसका जो ताप्ती नदी है ये डेल्टा नहीं बनाती है। अगला क्वेश्चन है in which state Wular lake is located. वह कौन सा राज्य है जहाँ पर वुलर लेक है? तो आंसर इसका जम्मू एंड कश्मीर में है वुलर लेक। अगला क्वेश्चन है where is India research station Dakshin Gangotri is located. India का जो रिसर्च स्टेशन है दक्षिण गंगोत्री वो कहाँ पर है? तो आंसर इसका अंटार्कटिका में है। अगला क्वेश्चन है in which state Kishanganga river flows. जो किशनगंगा नदी है वो कहाँ पर फ्लो करती है? तो आंसर इसका जम्मू एंड कश्मीर में। अगला क्वेश्चन है in which state Dal Dal lake is located. Dal lake जो है वो कहाँ पर है? तो आंसर इसका जम्मू एंड कश्मीर में है। अगला क्वेश्चन है name the name the salt water lake in India. India में का जो साल्ट वाटर लेक है वो कौन सा है? तो आंसर है जो सांभर लेक है वो इंडिया का साल्ट वाटर लेक है और ये फ्रेंड्स ये राजस्थान राज्य में है।
अगला क्वेश्चन है McMahon line is a boundary between which two country. Friend जो मैकमोहन लिखा रेखा है ये कौन से दो देशों के बीच में अंतर्राष्ट्रीय रेखा बनाती है? तो आंसर इसका इंडिया एंड चाइना। और फ्रेंड्स अगर आपसे ये पूछा जाए कि जो रेड क्लिफ लाइन है वो कौन से दो देशों के बीच में है, तो आपको पता होना चाहिए इंडिया और पाकिस्तान के बीच में है रेड क्लिफ रेखा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है Bhakra Nangal dam is situated on which river. Friend जो भाखड़ा नांगल डैम है वो कहाँ पर है, तो कौन सी नदी पे बना हुआ है? तो आंसर है सतलुज नदी पे बना हुआ है भाखड़ा नांगल डैम। अगला क्वेश्चन है name the highest peak of Aravallis mountain range. Aravallis mountain range जो है उसका जो हाईएस्ट पीक है उसका क्या नाम है? तो आंसर है गुरु शिखर नाम है अरावलीज माउंटेन रेंज का सबसे हाईएस्ट पीक का। अगला क्वेश्चन है name the second highest peak in the world. World में जो दूसरा सबसे हाईएस्ट पीक है, चोटी है, वो कौन सा है? तो आंसर इसका जो केटू है ये दुनिया का सबसे दूसरा सबसे ऊंचा चोटी है और इसको हम गॉडविन आस्टिन भी बोलते हैं। और फ्रेंड्स अगर आपसे ये पूछा जाए कि नंबर वन पे कौन है, तो आपको पता होना चाहिए जो एवरेस्ट है वो दुनिया का सबसे ऊंचा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है Indian subcontinent is originally a part of है। जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट है वो ओरिजिनली किसका पार्ट था? तो आंसर इसका गोंडवाना लैंड का पार्ट था इंडियन सब कॉन्टिनेंट। अगला क्वेश्चन है on which river Sardar Sarovar dam is built. कौन सी नदी के ऊपर सरदार सरोवर डैम जो है बना हुआ है? तो आंसर इसका नर्मदा नदी के ऊपर बना हुआ है। अगला क्वेश्चन है name the oldest mountain range of India. India का सबसे पुराना जो माउंटेन रेंज है वो कौन सा है? तो आंसर है अरावली जो है वो ओल्डेस्ट माउंटेन रेंज है। अगला क्वेश्चन है name the coldest desert lying in the great Himalaya. Himalaya में जो सबसे कोल्डेस्ट डेजर्ट है, कोल्डेस्ट डेजर्ट है वो कौन सा है? तो आंसर है लद्दाख जो है वो कोल्डेस्ट डेजर्ट है इंडिया का, या बोलो ग्रेट हिमालय का। अगला क्वेश्चन है Vriddha Ganga is a famous name of which river. कौन सी नदी को वृद्धा गंगा भी कहा जाता है? तो आंसर इसका गोदावरी नदी को वृद्धा गंगा के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है in which hemisphere India is located. कौन से हेमिस्फीयर में इंडिया है? तो आंसर इसका नॉर्थर्न एंड ईस्टर्न हेमिस्फीयर में, हेमिस्फीयर में इंडिया है। अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है ये भी, why 82.5 degree east longitude is geographically important to India. Friend जो 82.5 डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड है वो इंडिया के लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है? तो आंसर इसका it determines the Indian standard time, मतलब कि इंडिया का जो स्टैंडर्ड टाइम होता है उसको डिटरमाइन करता है 82.5 डिग्री लॉन्गिट्यूड। और फ्रेंड्स ये जो यूपी का जो इलाहाबाद है वहाँ से होकर गुजरता है। नंबर 99 कर लेते हैं, the pilgrims of Kailash Mansarovar have to cross which pass to enter into Tibet. Friends अगर तिब्बत में कैलाश मानसरोवर की यात्रा पे जाना है तो कौन से पास से होकर गुजरना पड़ेगा? तो आंसर इसका नथुला पास से होकर गुजरना पड़ेगा। फ्रेंड्स जो नथुला पास है ये सिक्किम में है। आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि सिक्किम जो नथुला पास है कहाँ पर है, तो आपका आंसर होगा सिक्किम में है। अगला क्वेश्चन है where is Raisina Hills located. Friend जो रेजिन हिल्स है वो कहाँ पर है? तो आंसर है एट राष्ट्रपति भवन, मतलब राष्ट्रपति भवन में है रेजिन हिल्स। अगला क्वेश्चन है which country has the longest international boundary with India. वह कौन सा देश है जिसकी बाउंड्री सबसे बड़ी है इंडिया के साथ? तो आंसर इसका बांग्लादेश की। और जो बांग्लादेश है इसकी राजधानी है ढाका। और फिर अगर आपसे शॉर्टेस्ट पूछा जाए, शॉर्टेस्ट इंटरनेशनल बाउंड्री, तो उसका आंसर है अफगानिस्तान।
इंपॉर्टेंट है ये। अगला क्वेश्चन है name the first national park established in India. India में जो सबसे पहले नेशनल पार्क एस्टैब्लिश किया गया था वो कौन सा था? तो आंसर इसका कॉर्बेट नेशनल पार्क। नेक्स्ट है name the largest fresh water lake in India. India का सबसे बड़ा जो फ्रेश वाटर लेक है वो कौन सा है? तो आंसर इसका जो वुलर लेक है वो इंडिया का सबसे बड़ा फ्रेश वाटर लेक है। अगला क्वेश्चन है Andaman is a separated from Nicobar by. Friend जो अंडमान निकोबार से सेपरेट है वो किस चैनल से सेपरेट है? तो आंसर इसका टेन डिग्री चैनल से सेपरेट है अंडमान निकोबार से। नेक्स्ट क्वेश्चन है name the largest irrigation canal in India. India का सबसे बड़ा जो इरिगेशन कैनाल है वो कौन सा है? तो आंसर इसका इंदिरा गांधी कैनाल जो है वो इंडिया का सबसे बड़ा इरिगेशन कैनाल है। और फ्रेंड्स ये जो इंदिरा गांधी कैनाल है ये हरीके बैरेज से निकलती है पंजाब के। नेक्स्ट क्वेश्चन है name the earth deepest point in water. Earth का जो सबसे डीपेस्ट पॉइंट है पानी के अंदर वो कौन सा है? तो आंसर इसका मरियाना ट्रेंच जो है वो वो डीपेस्ट पॉइंट है वाटर के अंदर। और फ्रेंड्स आपसे पूछा जाए कि मरियाना ट्रेंच कहाँ पे है, तो फ्रेंड्स ये पैसिफिक ओशन में है। यहाँ पर लिख देता हूँ पैसिफिक ओशन में है, जिसको कि हम प्रशांत महासागर भी बोलते हैं। और फ्रेंड्स आपको ऑप्शन में कभी कभी चैलेंजर डीप भी दिया होगा, ठीक है, चैलेंजर डीप। नेक्स्ट क्वेश्चन है Tehri dam receive water from which river. जो टेहरी डैम है वो पानी कहाँ से लेती है? तो आंसर इसका भागीरथी रिवर जो है वहाँ से टेहरी डैम पानी लेती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Chipko movement is related to. जो चिपको मूवमेंट था वो किससे रिलेटेड था? तो आंसर है फॉरेस्ट कंजर्वेशन से रिलेटेड था चिपको मूवमेंट। नेक्स्ट है where is the Sundarban mangrove forest is located in India. Friend जो सुंदरबन जिसे कि हम मैनग्रोव फॉरेस्ट कहते हैं वो कहाँ पर है? तो आंसर इसका वेस्ट बंगाल में है। नेक्स्ट है name the highest peak in Andaman and Nicobar island. Friend जो अंडमान निकोबार आइलैंड है उसका जो सबसे हाईएस्ट पीक है वो कौन सा है? तो आंसर है सैडल पीक जो है वो हाईएस्ट पीक है अंडमान निकोबार आइलैंड का। फ्रेंड्स अगर हम बात करें अंडमान निकोबार आइलैंड की, इसकी राजधानी है पोर्ट ब्लेयर। यहाँ पर लिख देता हूँ पोर्ट ब्लेयर राजधानी है अंडमान निकोबार आइलैंड की। अगला क्वेश्चन है ozone layer is present in which atmospheric layer. Friend जो ओजोन लेयर है वो कौन से एटमॉस्फेरिक लेयर में है? तो आंसर इसका स्ट्रेटोस्फीयर में है ओजोन लेयर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which continent is also called as dark continent. वह कौन सा कॉन्टिनेंट है जिसे कि डार्क कॉन्टिनेंट भी कहा जाता है? तो आंसर इसका जो अफ्रीका है उसे डार्क कॉन्टिनेंट कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है name the sea which have highest salinity. वह कौन सा कौन सा सागर है जिसकी सैलिनिटी सबसे ज़्यादा है? तो आंसर इसका डेड सी। अगला क्वेश्चन है name the highest multipurpose dam built on the Ravi river. Ravi Ravi नदी के ऊपर बना हुआ सबसे बड़ा जो मल्टीपर्पज डैम है वो कौन सा है? तो आंसर है रंजीत सागर डैम। अगला क्वेश्चन है name the canal which join Mediterranean Sea and Red Sea. वह कौन सा कैनाल है जो कि मेडिटेरियन सी को और रेड सी को आपस में जोड़ता है? तो आंसर इसका सुएज कैनाल। अगला क्वेश्चन है which country is also called as sugar bowl of the world. वह कौन सा देश है जिसे कि चीनी का कटोरा कहा जाता है दुनिया का? तो आंसर है क्यूबा।
अगला क्वेश्चन है name the world's largest river. World दुनिया का सबसे बड़ा जो नदी है वो कौन सा है? तो आंसर इसका जो अमेजन रिवर है वो दुनिया का सबसे बड़ा नदी है, मतलब उसमें सबसे ज़्यादा पानी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है name the world's longest river. दुनिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है, मतलब लंबाई के हिसाब से, तो वो है नील नदी। अगला क्वेश्चन है name the country which has the largest coast line. वह कौन सी नदी है जिसकी जो कोस्टल मतलब जिसकी जो कोस्ट लाइन है सबसे बड़ी है? तो आंसर है कनाडा। अगला क्वेश्चन है in India where mushroom rocks are found. India में जो मशरूम रॉक है वो कहाँ पर है? तो आंसर इसका थार डेजर्ट में पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है on earth where day and night are equal. Earth पे जो दिन और रात इक्वल होते हैं वो कहाँ पर होते हैं? तो आंसर है इक्वेटर पे होते हैं। आंसर है नेक्स्ट क्वेश्चन है मजूल Majuli the largest river island in the world is in which state. Friend जो माजुली है वो सबसे लंबी फ्रेश वाटर आइलैंड है दुनिया का, वो कहाँ कौन से स्टेट में है? तो आंसर इसका भारत के असम स्टेट में है। अगला क्वेश्चन है Nagarjuna Sagar multipurpose project is located on which river. Friend जो नागार्जुन सागर मल्टीपर्पस प्रोजेक्ट है ये कौन सी नदी के ऊपर है? तो आंसर इसका कृष्णा नदी के ऊपर है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट है ये भी। Name the atmospheric layer which reflects radio wave. Atmosphere कौन सा एटमॉस्फेरिक लेयर है जो कि रेडियो वेव को रिफ्लेक्ट करता है? तो आंसर इसका आइनोस्फेयर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which state of India is called as the land of five river. कौन सा स्टेट है इंडिया का जो कि जिसे कि लैंड ऑफ फाइव रिवर्स के नाम से जाना जाता है? तो आंसर है पंजाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है in which state Niti pass is situated. वह कौन सा स्टेट है जहाँ पर नीति पास है? तो आंसर इसका उत्तराखंड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है why Raniganj is in West Bengal is famous. Raniganj जो है वेस्ट बंगाल में वो क्यों फेमस है? तो आंसर इसका कोल्ड फील्ड के कारण जो रानीगंज है वेस्ट बंगाल का वो फेमस है। अगला क्वेश्चन है which river of India crosses the Tropic of Cancer twice. Bharat की वह कौन सी नदी है जो कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कि कर्क रेखा को दो बार क्रॉस करती है? तो आंसर इसका माही रिवर। नेक्स्ट क्वेश्चन है name the highest peak of Eastern Ghat. Eastern Ghat का जो सबसे ऊंचा पीक है मतलब उच्चतम जो चोटी है वो कौन सी है? तो आंसर इसका जिंदागाड़ा। अगला क्वेश्चन है name the longest national highway in India. India का जो सबसे लंबा जो नेशनल हाईवे है वो कौन सा है? तो आंसर इसका एन एच सेवन और N H forty four. Friend option में आपको दोनों में से कोई भी दिया हो सकता है। अगला क्वेश्चन है name the river which makes an estuary. वह कौन सी नदी है जो कि एस्टुरी बनाती है? तो आंसर इसका नर्मदा रिवर जो है वो एस्टुरी बनाती है। अगला क्वेश्चन है name the only state of India that produces saffron. वह कौन सा स्टेट है इंडिया का जो कि सैफरॉन के प्रोड्यूस करता है, मतलब केसर की पैदावार करता है? तो आंसर है जम्मू एंड कश्मीर। अगला क्वेश्चन है name the southern most point of India. India का जो साउथर्न मोस्ट पॉइंट है वो कौन सा है? तो आंसर है इंदिरा पॉइंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है in which state of India diamond is found. Bharat का वह कौन सा राज्य है जहाँ पर हीरे मिलते हैं? तो आंसर इसका मध्य प्रदेश। और फ्रेंड्स अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि कौन सी खानों में मिलता है तो आपका आंसर होगा जो पन्ना के खाने हैं वहाँ पे डायमंड मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है in which state Jelep La pass is situated. वह कौन सा राज्य है जहाँ पर जिलीपला पास है? तो आंसर इसका सिक्किम में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है Tropic of Cancer passes through how many state. Friend जो इंडिया का जो इंडिया से जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को गुजरती है वो भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो आंसर है एट राज्यों से। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the total area of India. India का जो टोटल एरिया है वो कितना होता है? तो आंसर है three two eight seven two six three square kilometre जो है वो इंडिया का टोटल एरिया है। अगर हम बात करें फ्रेंड्स वर्ल्ड में इसका जो परसेंटेज है वो टू पॉइंट फोर परसेंट जो ज़मीन है वो इंडिया की है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, what is the geographical area wise rank of India in world. Friend दुनिया में इंडिया का जो रैंक है एरिया वाइज वो कितना है? तो आंसर इसका सेवन्थ रैंक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the population wise rank of India in world. Population wise जो इंडिया का रैंक है वर्ल्ड में वो कितना है? तो आंसर इसका सेकंड है, नंबर वन पे है चाइना। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the length of Indian coast line. तो मैंने आपको ऊपर ही बता दिया फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है, वह है seven five one six kilometre. Next question है where is the Lakshadweep island is located. Friend जो लक्षद्वीप आइलैंड है वो कहाँ पर है? तो आंसर इसका अरेबियन सी यानी कि अरब सागर में है लक्षद्वीप आइलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, what is the difference between Indian standard time I S T and Greenwich mean time G M T. Friend जो आई एस टी है और जो जी एम टी है उसमें कितना डिफरेंस है? तो आंसर इसका फाइव आवर्स थर्टी मिनट्स का डिफरेंस है। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन एग्जाम में और भी पूछा जाएगा कि आपसे ये पूछा जाएगा जो आई एस टी है यानी कि इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है वो ग्रीनविच मीन टाइम से यानी जी एम टी से कितना आगे है? तो आपको पता होना चाहिए साढ़े पाँच घंटे आगे है। ठीक है, आपको क्वेश्चन ऐसा ही पूछा जाएगा। अगला क्वेश्चन है where is India research station Dakshin Gangotri is located. Friends ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है, आंसर अंटार्कटिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the highest peak of Satpura range. Satpura range है उसका हाईएस्ट पीक कौन सा है? तो आंसर इसका धूपगढ़। फ्रेंड्स मैंने आपको बताया है कि 500 क्वेश्चंस करवाऊंगा मैं आपको, ठीक है, बट जो दो तीन क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं ना उतने मैं आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चंस करवा दूंगा, यानी कि पाँच सौ दो या पाँच सौ तीन क्वेश्चंस करवा दूंगा आपको, ठीक है। अगला क्वेश्चन है largest island of Lakshadweep Minicoy is separated by Cannanore island by. Friend जो लक्षद्वीप का सबसे बड़ा आइलैंड है मिनिकॉय वो कैनोर से किस आइलैंड से सेपरेट है? तो आंसर इसका नाइन डिग्री चैनल से सेपरेट है। अगला क्वेश्चन है what is the stretch length of India from north to south. North से लेके साउथ तक की जो लेंथ है इंडिया की वो कितनी है? तो आंसर इसका three two one four kilometre लंबा है नॉर्थ से लेके साउथ तक इंडिया। अगला क्वेश्चन है what is the stretch length of India from east to west. East से लेके वेस्ट तक की जो लंबाई है इंडिया की वो कितनी है? तो आंसर इसका टू नाइन थ्री थ्री किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन है name the highest peak of Karakoram range. जो कराकोरम रेंज है उसका जो हाईएस्ट पीक है वो कौन सा है? तो आंसर इसका जो के टू है वो हाईएस्ट पीक है कराकोरम रेंज का और इसको हम गॉडविन आस्टिन भी बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है which imaginary line almost divides India into two equal part. Answer है tropic of cancer. Next question है which channel separate Myanmar from North Andaman. Right answer is Loco channel. मतलब कि जो म्यांमार और जो नॉर्थ अंडमान को आपस में जो अलग करता है चैनल वो है लोको चैनल। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the other name of Regur soil. जो रेगूर सॉइल है उसका दूसरा नाम क्या है? तो आंसर इसका जो ब्लैक सॉइल है उसे हम रेगूर सॉइल भी बोलते हैं।
अगला क्वेश्चन है where is the Loktak lake is situated. जो लोकटाक लेक है वो कहाँ पर है? तो आंसर इसका मणिपुर में है लोकटाक लेक। नेक्स्ट क्वेश्चन है which lake in India has the highest water salinity. वह कौन सा लेक है इंडिया का जिसकी सैलिनिटी सबसे ज़्यादा है? तो आंसर इसका जो सांभर लेक है उसकी सैलिनिटी सबसे ज़्यादा है। अगला क्वेश्चन है name the island of India in which active volcano found. वह कौन सा लेक आइलैंड है इंडिया का जहाँ पे एक्टिव वॉल्केनो है? तो आंसर इसका जो बैरन आइलैंड है इंडिया का वहाँ पे एक्टिव वॉल्केनो, मतलब कि जो ज्वालामुखी है वो सक्रिय है। अगला क्वेश्चन है where is Zojila and Burzila pass is located. जो जोजिला एंड बुर्जिला पास है वो कहाँ पर है? तो आंसर है जम्मू एंड कश्मीर में है जोजिला एंड बुर्जिला पास। अगला क्वेश्चन है Ganga river is originate from which place. जो गंगा नदी है वो कहाँ से ओरिजिनेट होती है? तो आंसर है भागीरथी, जिसको हम गंगोत्री ग्लेशियर भी बोलते हैं, वहाँ से गंगा नदी निकलती है। अगला क्वेश्चन है name the largest lagoon name the largest lagoon lake of India. India का जो सबसे बड़ा लेगून लेक है वो कौन सा है? तो आंसर इसका जो चिल्का लेक है वो इंडिया का सबसे बड़ा लेगून लेक है। अगला क्वेश्चन है what is the other name of Brahmaputra नदी। फ्रेंड जो ब्रह्मपुत्र रिवर है उसका दूसरा नाम क्या है? तो आंसर इसका जो तिब्बत है फ्रेंड, तिब्बत में सांगपो कहा जाता है ब्रह्मपुत्र नदी को। चाइना में यारलिंग कहा जाता है, जैंगबू जिंगयांग भी कहा जाता है चाइना में। और फ्रेंड जो बांग्लादेश है वहाँ पे पद्मा कहा जाता है ब्रह्मपुत्र नदी को। फ्रेंड्स ये क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए हैं कि तिब्बत में क्या कहते हैं, चाइना में क्या कहते हैं, बांग्लादेश में क्या कहते हैं ब्रह्मपुत्र नदी को। अगला क्वेश्चन है what is the full form of PNG. PNG का फुल फॉर्म क्या होता है? राइट आंसर है पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स जो है वो पीएनजी का फुल फॉर्म होता है। अगला क्वेश्चन है what does XP stand for in window XP. Window XP में जो एक्सपी होता है उसका मतलब क्या होता है? तो आंसर इसका एक्सपीरियंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है software is used to translate scan text into format that can be manipulate. Right answer is OCR. अगला क्वेश्चन है connection from one HTML document to another HTML document is called. Friends क्या होता है, एक एचटीएमएल डॉक्यूमेंट से दूसरे एचटीएमएल में जो कनेक्शन होता है उसे क्या कहते हैं? तो आंसर इसका हाइपरलिंक कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है ये, what is the storage area of email message. Email message का जो स्टोरेज एरिया होता है उसे क्या कहा जाता है? तो आंसर इसका उसको मेल बॉक्स कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है what is the full form of VPN. VPN का फुल फॉर्म क्या होता है? तो राइट आंसर है वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क जो है वो वीपीएन का फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the full form of FTP. FTP का फुल फॉर्म क्या होता है? राइट आंसर है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। अगला क्वेश्चन है step by step instruction to a computer to perform task is called. Right answer is program. Next question है image in a computer screen is made up of. जो Computer की जो स्क्रीन पे जो इमेज बना होता है वो किसका बना होता है? तो आंसर इसका पिक्सल का बना होता है। अगला क्वेश्चन है which program that converts high level language to machine language. वह कौन सा प्रोग्राम होता है जो कि हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है? तो आंसर है कंपाइलर। अगला क्वेश्चन है how many megabytes make gigabyte. तो आंसर है 1024।
मतलब 1024 जो एम बी होता है वो 1 जी बी के बराबर होता है, मतलब कि 1 गीगाबाइट के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है which card connects connects computer to the network. वह कौन सा कार्ड होता है जो कि Computer को नेटवर्क से कनेक्ट करता है? तो आंसर है network interface card. Next question है in computer WOM stand for. Computer terminology में जो वॉर्म होता है उसका मतलब क्या होता है? तो आंसर है write once read memory. Next question है which is used by the browser to connect the location of the internet source. Friends internet resource को कनेक्ट करने के लिए ब्राउजर क्या यूज़ करता है? तो आंसर इसका यू आर एल यूज़ करता है। अगला क्वेश्चन है name the process of dividing the disk into track and sector. Right answer is formatting. अगला क्वेश्चन है 274 क्वेश्चन है हमारा digital video is made up of. तो राइट आंसर इज फ्रेम्स। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं 500 क्वेश्चंस करवाऊंगा, उसके बाद दो क्वेश्चन का टेस्ट भी रखा है, दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने मुझे कमेंट करके ज़रूर देना है। अगला क्वेश्चन है which language is used in scientific work. Scientific work में कौन सा लैंग्वेज यूज़ होता है? तो आंसर है फॉर्ट्रेन जो है वो साइंटिफिक वर्क में यूज़ होता है। जो फॉर्ट्रेन है इसका फुल फॉर्म होता है फार्मूला ट्रांसलेशन। यहाँ पे लिख देता हूँ फार्मूला ट्रांसलेशन फॉर्ट्रेन का फुल फॉर्म है। अगला क्वेश्चन है which memory is non volatile and may be written once. तो आंसर है इसका पी रोम। अगला क्वेश्चन है secret attempts by an individual to obtain confidential information from your computer is called. Right answer is phishing. Next question है what is the full form of F P I. F P I का फुल फॉर्म क्या होता है? Right answer is frames per inch. Next question M I C R is mainly used in. जो एम आई सी आर है वो मेनली कहाँ पर यूज़ होता है? तो आंसर है बैंक्स में यूज़ होता है चेक्स को वेरीफाई करने के लिए। क्वेश्चन नंबर 280 का लेते हैं operating system DOS was design to work with which input device. जो डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम था जिसे हम डॉस बोलते हैं वो किस इनपुट डिवाइस से ही वर्क करता है? तो आंसर इसका कीबोर्ड से। नेक्स्ट क्वेश्चन है which type of device is computer webcam and scanner. Friends जो Computer में वेबकैम यूज़ करते हैं, जो स्कैनर यूज़ करते हैं वो किस टाइप का डिवाइस है? राइट आंसर है इनपुट डिवाइस है। अगला क्वेश्चन है CPU capacity can be measured in. Friend जो सीपीयू कैपेसिटी होती है वो किस में मेजर की जाती है? तो आंसर इसका मेगा हर्ट्स में मेजर की जाती है। अगला क्वेश्चन है first generation computer is made by using. Friend जो फर्स्ट जनरेशन Computer थे वो किससे बने होते थे? तो आंसर है वैक्यूम ट्यूब से बने होते थे। अगला क्वेश्चन है third generation computer are made by using. जो थर्ड जनरेशन Computer है वो किससे बने होते थे? तो आंसर इसका इंटीग्रेटेड सर्किट से बने होते थे। अगला क्वेश्चन है what is the full form of E D V A C. E D V A C का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आंसर इसका electronic discrete variable automatic computer जो है वो ई डी वी ए सी का फुल फॉर्म होता है। अगला क्वेश्चन है which software that online monitors your computer activity. Friends वो कौन सा सॉफ्टवेयर होता है जो कि हमारी एक्टिविटी को, हमारी Computer की एक्टिविटी को ऑनलाइन मॉनिटर करता है? तो आंसर इसका उसको हम स्पाईवेयर बोलते हैं। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है which part of computer is called as brain of computer. Right answer is CPU. Next question है turn on the computer for the first time on a day is called. Computer को फर्स्ट टाइम ऑन करना दिन में उसे क्या कहते हैं? तो आंसर इसका कोल्ड बूट कहते हैं।
क्वेश्चन नंबर 289 कर लेते हैं, which standard protocol is mostly used in the internet. Internet में जो स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल यूज़ होता है वो कौन सा होता है? तो आंसर इसका ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल यानी कि टीसीपी और आईपी यानी इंटरनेट प्रोटोकॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the inventor of first computer mouse. जो पहला Computer माउस था वो किसके द्वारा इन्वेंट किया गया था? तो आंसर है डॉगलस एंगलबार्ट के द्वारा इन्वेंट किया गया था पहला Computer माउस। अगला क्वेश्चन है, world computer literacy day is celebrated on. Computer literacy day किस दिन मनाया जाता है? तो आंसर इसका सेकेंड दिसंबर को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, in which device parallel port is used. कुछ डिवाइस में पैरेलल पोर्ट को मेनली यूज़ किया जाता है? तो आंसर इसका प्रिंटर में। अगला क्वेश्चन है, what are the two parts of an email address. Email address का जो दो पार्ट होता है वो कौन सा होता है? तो आंसर इसका user name and domain name. Friend जो एट द रेट से जो पहले वाला पार्ट होता है उसको हम यूज़र नेम बोलते हैं और एट द रेट के बाद वाले पार्ट होता है उसको हम डोमेन नेम बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, name the process of copying files to a C D ROM. Friends C D ROM के अंदर फाइल को कॉपी करना क्या कहलाता है? तो आंसर इसका उसको हम बर्निंग कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, where is copy command save the content temporarily. Friends हम कोई भी जब टेक्स्ट कॉपी करते हैं या कुछ भी कॉपी करते हैं वो टेम्परेरीली कहाँ पर सेव होता है? तो आंसर इसका क्लिप बोर्ड में सेव होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the full form of I S P. I S P का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आंसर है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर जो है वो I S P का फुल फॉर्म होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। अगला क्वेश्चन है, which unit is use to measure the speed of data transmission. कोई भी डाटा जब हम ट्रांसमिट ट्रांसफर करते हैं तो उसकी स्पीड को मेजर करने के लिए किस यूनिट का यूज़ होता है? तो आंसर है बिट्स पर सेकंड का यूज़ होता है। अगला क्वेश्चन है, what is the full form of G I F. G I F का फुल फॉर्म क्या होता है Computer टर्मिनोलॉजी में? तो आंसर है ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉर्मेट। अगला क्वेश्चन है, sending an email in computer is similar to what. Friends हम जो ईमेल भेजते हैं Computer में वो किसकी तरह सिमिलर होता है? तो आंसर इसका राइटिंग अ लेटर। अगला क्वेश्चन है, name the computer language used in artificial intelligence. AI में मतलब कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में जो कि रोबोटिक्स में यूज़ होता है उसमें कौन सा Computer लैंग्वेज यूज़ होता है? तो आंसर इसका प्रोलॉग यूज़ होता है। अगला क्वेश्चन है, what is the full form of email. Email का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आंसर है इलेक्ट्रॉनिक मेल जो है वो ईमेल का फुल फॉर्म होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। अगला क्वेश्चन है, who invented C plus plus programming. C plus plus programming को किसने इन्वेंट किया था? तो आंसर इसका बिजार्ने स्ट्राउटस जो थे उन्होंने सी प्लस प्लस को इन्वेंट किया था। अगला क्वेश्चन है, what is the full form of I S D N. I S D N का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आंसर इसका इंटीग्रेटेड सर्विसेज डिजिटल नेटवर्क जो है वो आई एस डी एन का फुल फॉर्म होता है। अगला क्वेश्चन है, why the file extension is used in computer. Computer में जो हम फाइल एक्सटेंशन यूज़ करते हैं वो क्यों यूज़ करते हैं? तो आंसर इसका आइडेंटिफाई द फाइल टाइप. अगला क्वेश्चन है, India first super computer Param is developed by. India का जो पहला सुपर Computer है परम, उसे किसने डेवलप किया था? तो आंसर इसका जो सी डैक है जो कि पुणे में है उसने इन्वेंट किया था इंडिया का जो सबसे पहला सुपर Computer है परम। और फिर जो सुपर Computer होता है ये सबसे पावरफुल Computer होता है।
अगला अगला क्वेश्चन है हमारा, when the pointer shaped like a hand then its position on. Friends आपने देखा होगा कि जो हमारा पॉइंटर होता है एरो मार्क का होता है, इसका जो फ्रेंड्स कभी कभी शेप ना हाथ की तरह हो जाता है, वो कब होता है? तो आंसर इसका जब भी हाइपर लिंक पे पोजीशन होगा ना एरो का, वो कन्वर्ट हो जाएगा हैंड की शेप में। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, an unsolicited email message sent to many recipient at once is called. तो आंसर इसका स्पैम जो होता है उसको, जो अनसॉलिसिटेड ईमेल होता है उसको हम स्पैम बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, which company is also known as Big Blue. वह कौन सी कंपनी है जिसे कि बिग ब्लू के नाम से जाना जाता है? तो आंसर इसका आईबीएम कंपनी को। अगला क्वेश्चन है, what is the full form of S Q L. S Q L का फुल फॉर्म क्या है? तो आंसर है स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज जो है वो एस क्यू एल का फुल फॉर्म है। अगला क्वेश्चन है, the rule setup for exchanging data between computer is called. तो आंसर इसका प्रोटोकॉल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is cookie in computer. Computer में जो कुकी होता है वो क्या होता है? तो आंसर है stores information about the users web activity. अगला क्वेश्चन है, holding the mouse button down while moving an object और टेक्स्ट is known as. तो आंसर इसका ड्रैगिंग कहते हैं, कभी भी हम जो माउस के बटन को होल्ड करके रखते हैं। अगला क्वेश्चन है, what is the full form of L S I. L S I का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आंसर है लार्ज स्केल इंटीग्रेशन जो है वो एल आई सी का फुल फॉर्म है। अगर आपसे वी एल एस आई का फुल फॉर्म पूछा जाए वो होता है वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। अगला क्वेश्चन है, name the brightest planet in our solar system. Right answer is Venus. Next question है, on which planet water cycle is available? Right answer is Earth. Next question है, name the largest planet in our solar system. Right answer is Jupiter. Next question है, the spring balance works on which principle. जो स्प्रिंग बैलेंस है वो किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है? तो आंसर है हुक्स लॉ पे वर्क करता है। अगला क्वेश्चन है, which phenomena is responsible for the echo of sound wave. Friends वो कौन सा फिनोमिना होता है जो कि साउंड वेव की इको में रिस्पॉन्सिबल होता है? तो आंसर है रिफ्लेक्शन। फ्रेंड्स जो इको होता है इसकी डेफिनेशन ही यही होती है कि reflection of sound is called echo. ठीक है, यही हमारा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन है, why water is use in hot water bag. जो हॉट वाटर बैग होता है उसमें हम वाटर यूज़ करते हैं, वो क्यों यूज़ करते हैं? तो आंसर है because water has high specific heat, मतलब वाटर का जो स्पेसिफिक हीट हाई होता है ज़्यादा होता है। अगला क्वेश्चन है, in the absence of earth atmosphere sky would appear. Friends अगर हमारे अर्थ के ऊपर एटमॉस्फेयर नहीं होगा जो जो स्काई है वो कैसा नजर आएगा? तो आंसर इसका ब्लैक कलर का नजर आएगा। अगला क्वेश्चन है, name the device which is use to convert alternating current into direct current. वह कौन सा डिवाइस होता है जो कि अल्टरनेटिंग करंट को डायरेक्ट कन्वर्ट करंट में कन्वर्ट करता है, मतलब एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है? तो उसका आंसर है रेक्टिफायर होता है। फ्रेंड्स हमारे घर में जो मोबाइल फ़ोन के चार्जर होते हैं या लैपटॉप के चार्जर होते हैं या फिर कोई भी इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस होता है ना फ्रेंड्स, वो डीसी पे वर्क करता है। और फ्रेंड्स डीसी बनाने के लिए जो हम रेक्टिफायर यूज़ करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स जो हमारा मोबाइल फ़ोन का चार्जर होता है वो एक तरह का रेक्टिफायर ही होता है। अगला क्वेश्चन है, what is the unit of astronomical distance. Astronomical distance की जो यूनिट होती है वो क्या होती है? तो आंसर है जो पार्सेक है वो एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंस की यूनिट है।
अगला क्वेश्चन है cooling by a desert cooler is based on which principle. Friends अपने घरों में जो कूलर यूज़ करते हैं उसमें जो फ्रेंड्स जो कूलिंग होती है वो किस प्रिंसिपल पे वर्क करती है? तो आंसर है इवेपोरेटिव कूलिंग पे वर्क करती है जो डेजर्ट कूलर होता है। अगला क्वेश्चन है for which purpose diodes are generally use. जो डायोड होता है वो जनरली किस पर्पस के लिए यूज़ होता है? तो आंसर है रेक्टिफिकेशन के लिए यूज़ होता है। Next question, the redness in atmosphere at sunrise and sunset is due to which phenomena. Friends आपने देखा होगा जब सन कभी भी निकलता है या डूबता है उस टाइम जो सन होता है वो लाल कलर का नज़र आता है, तो वो क्यों नज़र आता है? तो आंसर इसका due to scattering of light. अगला क्वेश्चन है the phenomena of change in direction of light when it pass from one medium to another is called. Friend जब भी लाइट जो है एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रांसफ़र करता है उसमें जो डायरेक्शन है वो चेंज हो जाता है, वो किस कारण से होता है? तो आंसर है due to refraction of light. Next question कर लेते हैं, intensity ratio of wave is 25 ratio 9, what is the ratio of their amplitude? तो राइट आंसर है 5 रेशियो 3। फ्रेंड्स मैं आपको ये प्रूफ करके बताता हूँ। फ्रेंड्स एक ना फिजिक्स में रिलेशन होता है, जो इंटेंसिटी होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एम्पलीट्यूड के स्केयर के, ठीक है। और फ्रेंड्स यहाँ पे आप ये ध्यान देना कि यहाँ पे जो इंटेंसिटी है वो एम्पलीट्यूड स्केयर के बराबर है। अगर फ्रेंड्स ये स्केयर इस तरफ हम लेकर आएंगे तो वो आ जाएगा अंडर द रूट आई, ठीक है। अब फ्रेंड्स आप यहाँ पे ये देखो कि हमने ये रिलेशन जनरेट कर लिया, यहाँ पे हमारे पास जो आई वन था वो 25 था और जो आई टू था वो कितना था, 9 था। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये वाला रिलेशन यूज़ करेंगे, 25 रेशो 9 था ना, इसको हम लिख सकते हैं under the root 25 ratio under the root 9। Friends ये आ गया 5 रेशो 3, हमने ये निकाल लिया, ठीक है। मतलब A one ratio A two जो आया वो आया 5 रेशो 3। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, why the chalk in fluorescent lamp is use. Friends fluorescent lamp जो होता है उसमें हम चॉक यूज़ करते हैं, वो क्यों यूज़ करते हैं? तो आंसर इसका decrease the current flow, current flow को डिक्रीज करने के लिए चॉक यूज़ करते हैं फ्लोरोसेंट लैम्प में। अगला क्वेश्चन है, which colour of light deviates deviate deviate least in through the prism. Prism में वह कौन सा लाइट है जो सबसे कम डेविएट होगा? तो आंसर है रेड कलर। अगला क्वेश्चन है, the splitting of white light into different light is called. तो आंसर इसका डिस्पर्जन ऑफ लाइट। फ्रेंड जो वाइट लाइट होता है उसको डिफरेंट कलर में स्प्लिट होना उसे क्या कहते हैं? तो आंसर इसका डिस्पर्जन ऑफ लाइट कहते हैं। फ्रेंड्स मैं आपको फिगर से समझाता हूँ। फ्रेंड्स सपोज करो ये प्रिज्म है, यहाँ से जब फ्रेंड्स वाइट लाइट जाएगा, ठीक है, ये वाइट लाइट है जाएगा, ये फ्रेंड्स सेवन कलर में टूटता है, ठीक है। सेवन कलर है VIBGYOR, V I B G Y O R. Friends ये सेवन कलर है, जो वी है वो वायलेट है, जो आई है वो इंडिगो है, बी जो है वो ब्लू है, जी जो है वो ग्रीन है, वाई जो है वो येलो है, जो ओ है वो ऑरेंज है और जो आर है ये रेड है। फ्रेंड्स ये सेवन कलर में टूटता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, tesla is a unit of which quantity. Friend जो टेस्ला है वो किस क्वांटिटी की यूनिट है? तो आंसर है मैग्नेटिक इंडक्शन और मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी की यूनिट है टेस्ला।
अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, by which principle when the milk is churned vigorously the cream from it separated. Friends आपने देखा होगा जब दूध को माथा जाता है उसमें से क्रीम बाहर निकल जाता है, तो वो किस प्रिंसिपल के द्वारा निकलता है? तो आंसर है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, dioptre is the unit of which quantity. तो आंसर इसका पावर ऑफ लेंस। फ्रेंड्स आपसे एग्जाम में भी पूछा जाएगा कि जो लेंस होता है उसकी जो पावर होती है वो किस में मेजर की जाती है, तो आपका आंसर होगा डायोप्टर में मेजर की जाती है। अगला क्वेश्चन है, in a filament type light bulb most of the electric power consume appear as. Friends कोई भी जो गर्म चीज़ होती है ना, आपको ये ध्यान रखना है, उसमें से जो मतलब हीट निकलेगी वो इंफ्रारेड रेज निकलती है, ठीक है। और वही हमसे पूछा गया था जो बल्ब होता है लाइट बल्ब, वो भी अंदर से एक ग्लो कर रहा होता है, अंदर से जल रहा होता है ना फ्रेंड्स, तो वो भी हॉट चीज़ है, तो उसमें से भी इंफ्रारेड रेज निकल रही होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, when two semiconductors of P and N type are brought in contact they form P N junction which act as. तो आंसर इसका रेक्टिफायर। फ्रेंड्स कभी भी जो पी सेमीकंडक्टर होता है और एन सेमीकंडक्टर को आपस में हम ज्वाइन करते हैं तो वो जो बनता है ना फ्रेंड्स पी एन जंक्शन होता है, और वो एक रेक्टिफायर का काम करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, why the outside surface of cooking utensils are generally left black. Friends आप देखा होगा कि जो गांव में आपने देखा होगा फ्रेंड्स जो बर्तन होते हैं ना वो नीचे से ब्लैक रखे होते थे हमेशा, ठीक है। ब्लैक रखने का कारण फ्रेंड्स इसलिए होता था क्योंकि जो ब्लैक कलर होता है ना फ्रेंड्स ये हीट को ज़्यादा अपनी तरफ खींचता है, मतलब ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है। तो वही हमारा आंसर था, because black surface is a good absorber of heat. Important question है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, photon is the fundamental unit of which quantity. Friend जो फोटोन है वो किस मतलब क्वांटिटी की यूनिट है, तो आंसर है लाइट की यूनिट है फोटोन। अगला क्वेश्चन है, vegetables are cooked in lesser time by adding a pinch of salt while cooking because. Friends आपने देखा होगा कि अगर हम कोई भी जैसे कि सब्जी बनाते हैं घर पे तो उसमें अगर हम थोड़ा सा नमक डालते हैं तो जो, जो सब्जी है वो जल्दी बन जाता है। तो उसका आंसर क्या है, उसका आंसर इसका रीज़न ये है कि boiling point of water increases, मतलब अगर उसमें हम नमक डाल देंगे तो जो बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर का वो इंक्रीज हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, one nanometre is equal to how much metre. Friend जो वन नैनोमीटर होता है उसकी वैल्यू कितनी होती है, तो आंसर इसका टेन पॉइंट टेन के पावर माइनस नाइन मीटर जो है वो वन नैनोमीटर की वैल्यू होती है। अगला क्वेश्चन है, the group of solar cell join together in a definite pattern are called. Right answer is solar cell panel कहते हैं। फ्रेंड जो सोलर सेल जो आपस में ज्वाइन होते हैं, ठीक है, आपस में उसको हम सोलर पैनल कहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, what is the reverse effect of x-ray emission is called. Friend जो एक्सरे होता है उसका जो रिवर्स इफेक्ट होता है उसे क्या कहा जाता है, तो आंसर इसका उसको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कहा जाता है। अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि जो एक्सरे होता है, एक्सरे में जो एक्स होता है उसका फुल फॉर्म क्या होता है, तो उसका आंसर है एक्स का मतलब होता है अननोन रेडिएशन। यहाँ पे लिख देता हूँ अननोन रेडिएशन। अगला क्वेश्चन है, Why the copper wires are generally used for electrical power transmission instead of iron wire. Friends, हम हमारे घरों में जो वायरिंग होती है बिजली की उसमें कॉपर वायर यूज़ किया जाता है, तो उसका रीज़न क्या है? तो आंसर इसका copper is better conductor of electricity than iron. मतलब फ्रेंड्स जो इलेक्ट्रिसिटी जो कॉपर वायर में है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से कंडक्ट करती है। अगला क्वेश्चन है electromagnet is constructed by using material. Friend जो इलेक्ट्रोमैग्नेट है वो किससे बनाए जाते हैं? तो आंसर इसका सॉफ्ट आयरन से बनाए जाते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेट। अगला क्वेश्चन है the filament of electric bulb is made up of which metal. Friend जो फिलामेंट होता है इलेक्ट्रिक बल्ब का वो किस चीज़ का बना होता है? तो आंसर इसका टंगस्टन का बना होता है। अगला क्वेश्चन है where is the value of G acceleration due to gravity is maximum. Friend G की वैल्यू जिसे कि हम एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कहते हैं उसकी वैल्यू सबसे ज़्यादा कहाँ पर होगी? तो आंसर इसका पोल्स पे होगी। अगला क्वेश्चन है name the force which makes a vehicle to stop when brake is applied. Friend आप कभी भी ब्रेक मारते हो और आप मतलब आपकी जो बाइक है या आप गाड़ी चला रहे हो वो रुक जाता है, वो किस फोर्स से रुकता है? तो आंसर इसका फ्रिक्शनल फोर्स से रुक जाता है। अगला क्वेश्चन है Fleming left hand rule is associated with the effect of. जो फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल है वो किससे जुड़ा हुआ है? तो आंसर इसका मैग्नेटिक फील्ड ऑन करंट से जुड़ा हुआ है फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल। अगला क्वेश्चन है what is the total number of SI units. Total SI units कितने हैं? तो आंसर इसका सेवन। अगला क्वेश्चन है why the colour of oceans appear to be blue. Friends जो समुद्र है उसका जो रंग है वो ब्लू कलर का नजर क्यों आता है? तो आंसर इसका due to scattering of light. अगला क्वेश्चन है in the visible spectrum which colour has the shortest wavelength. Friends visible spectrum में कौन से कौन सा कलर है जिसका वेवलेंथ सबसे छोटा है? तो आंसर इसका वायलेट। अगला question what is the unit of specific resistance. Specific resistance की यूनिट क्या होती है? तो आंसर इसका ओम मीटर जो है वो स्पेसिफिक रेजिस्टेंस की यूनिट होती है। अगर फ्रेंड्स आपसे एग्जाम में रेजिस्टेंस की यूनिट पूछी जाए तो वो होती है ओम। 355 कर लेते हैं। If a bar magnet is cut length wise into three parts what will be the total number of poles. तो राइट आंसर है सिक्स। फ्रेंड्स मैं आपको फिगर से समझाता हूँ। अगर कोई भी बार मैग्नेट हो उसमें दो पोल्स होते हैं, ठीक है, एक होता है साउथ पोल, एक होता है नॉर्थ पोल। अगर इसको हम एक पार्ट में काटेंगे तो फ्रेंड्स आप ये देख रहे हो कि इसमें अगर हमने एक पार्ट में काटा तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक पोल और बन गया और यहाँ पे एक पोल और बन गया, ठीक है। यहाँ पे कितने पार्ट्स हो, कितने टोटल पोल्स हो गए, चार हो गए। लेकिन क्वेश्चन में हमें ये कहा गया था कि अगर हम इसे तीन पार्ट में काटते हैं, ठीक है, तो मैं आपको तीन पार्ट में काट के बताता हूँ, फिर आप देखना कितने पोल्स बनते हैं उसमें, ठीक है। फ्रेंड्स देखो ये एक बार मैग्नेट है, साउथ और नॉर्थ। अगर मैंने इसको एक पार्ट ऐसे काटा, एक पार्ट ऐसे काटा, फ्रेंड्स आप यहाँ पे देखो एक पार्ट ये हो गया, दूसरा पार्ट ये हो गया, तीसरा पार्ट ये हो गया। तो फ्रेंड्स आप ये देखो कितने पोल्स बन रहे हैं इसमें, south north, south north, south, मतलब फ्रेंड्स उतने ही बार मैग्नेट बन जाते हैं। और यहाँ पे कितने पोल बने, एक दो तीन चार पाँच छः, और मैंने यहाँ पे छः ही लिखा है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। Light travels in a, right answer इसका स्ट्रेट लाइन। जो लाइट होता है हमेशा स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करता है। और एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा कि लाइट क्या होता है, तो आपका आंसर होगा light is a form of energy. यहाँ पर लिख देता हूँ फॉर्म ऑफ एनर्जी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which medium sound travel faster. किस मीडियम में जो साउंड होता है बहुत ही ज़्यादा फास्ट ट्रैवल करता है? तो आंसर इसका सॉलिड मीडियम में। अगला क्वेश्चन है, phenomena of total internal reflection can occur when light pass from. When जो फिनोमिना होता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का वो कब कब होता है? तो आंसर इसका जब लाइट डेंसर से रेयरर मीडियम में जाए तब टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन फिनोमिना होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भी। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रिक मोटर कन्वर्ट्स। जो इलेक्ट्रिक मोटर होता है वो किससे किस में कन्वर्ट करता है? तो आंसर है electrical energy to mechanical energy, मतलब ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है मोटर। फिर से मैं आपको फिगर से समझाता हूँ। फ्रेंड्स मोटर को देखने में कुछ इस तरह का होता है। फ्रेंड्स आप एग्जांपल के लिए जो आपके कूलर का मोटर हो गया या आपके फ़ैन का मोटर हो गया या फिर आपकी जो घर में मसाले पीसने वाली मिक्सी होती है उसका मोटर हो गया, फ्रेंड्स उसी मोटर की यहाँ पे बात हो रही है। फ्रेंड्स यहाँ पे फ़ैन लगा होता है, यहाँ पे दो टर्मिनल होते हैं जहाँ से हम इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करते हैं। फ्रेंड्स जब आप इसको इलेक्ट्रिसिटी दोगे यहाँ पे, ठीक है, ये चीज़ घूमेगी, ठीक है, मतलब फ्रेंड्स आप ये देखो कि हमने इलेक्ट्रिक एनर्जी दिया, ठीक है, इलेक्ट्रिक एनर्जी दिया और ये कन्वर्ट किस में हो गया, मैकेनिकल एनर्जी में, या आप बोल लो रोटेशनल एनर्जी में कन्वर्ट हो गया, ठीक है फ्रेंड्स, यही मोटर का काम होता है, ठीक है, और यही हमारा आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन है, nucleus size are expressed in which unit. जो न्यूक्लियस साइज होता है वो किस यूनिट में एक्सप्रेस किया जाता है? तो आंसर है फर्मी यूनिट में एक्सप्रेस किया जाता है न्यूक्लियर साइज। अगला क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये हर साल आता है एग्जाम में, sudden fall in reading of barometer is an indication of. जो बैरोमीटर की जो रीडिंग होती है उसमें अगर सडन फॉल आए तो वो किस चीज़ का इंडिकेशन है? तो आंसर है स्ट्रॉम, यानी कि तूफान आने वाला है। अगला क्वेश्चन है, what type of lens is use to correct vision of a person suffering from myopia. Friends सबसे पहले आपको ये बताना चाहिए कि मायोपिया होता क्या है। फ्रेंड्स मायोपिया क्या एक आंखों की बीमारी होती है। इसमें क्या होता है कि जो इंसान होता है ना उसको पास की चीज़ें दिखती हैं लेकिन दूर की चीज़ें नहीं दिखती। मैंने आपको क्या बताया, मायोपिया एक आंखों की बीमारी होती है, इसमें इंसान को पास की चीज़ें दिखती हैं लेकिन दूर की चीज़ें नहीं दिखती, ठीक है। और इस बीमारी को ठीक करने के लिए हम कनकेव लेंस का यूज़ करते हैं। एक क्वेश्चन एग्जाम में और भी पूछा जाएगा कि आपसे ये पूछा जाएगा कि अगर किसी इंसान को हाइपरमेट्रोपिया, यहाँ पे लिख देता हूँ, हाइपरमेट्रोपिया है फ्रेंड्स, ये भी आंखों की बीमारी है, पर इस बीमारी में क्या होता है कि जो इंसान होता है ना उसको मतलब पास की चीज़ें नहीं दिखती, दूर की चीज़ें दिखती हैं। क्या बताया मैंने आपको, दूर की चीज़ें दिखती हैं, पास की चीज़ें नहीं दिखती हाइपरमेट्रोपिया में। और इस बीमारी को ठीक करने के लिए हम कनके कन्वेक्स लेंस यूज़ करते हैं। यहाँ पर लिख देता हूँ, कन्वेक्स लेंस वाला चश्मा यूज़ करते हैं, और मायोपिया में कनकेव लेंस वाला चश्मा हम यूज़ करते हैं। अगला क्वेश्चन है, which material is use to in electric heater. Friends हमारे घरों में जो इलेक्ट्रिक हीटर हम यूज़ करते हैं वो उसका जो फ्रेंड्स आप देखो जो कॉइल होता है वो किस मटेरियल का बना होता है? तो आंसर है नाइक्रोम का बना होता है। फ्रेंड्स आपसे एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि जो हमारे घरों में इलेक्ट्रिक प्रेस होता है जो हम अपने कपड़ों में प्रेस करते हैं उसमें कौन सा मटेरियल लगा होता है? तो उसका आंसर भी होगा नाइक्रोम लगा होता है, मतलब नाइक्रोम का कॉइल बना लगा होता है अंदर।
अगला क्वेश्चन है addition of suitable impurities into semiconductor is called. Friends हम सेमीकंडक्टर में उसकी कंडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए उसमें हम इम्प्योरिटी ऐड करते हैं, तो उस एडिंग जो एडिशन होती है इम्प्योरिटी की उसे हम क्या कहते हैं? तो आंसर है डोपिंग कहते हैं। फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए जो जो भी सेमीकंडक्टर होता है उसकी कंडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए ना हम तब क्या बोलते हैं इम्प्योरिटी को ऐड करते हैं और इस प्रोसेस को हम डोपिंग कहते हैं। अगला क्वेश्चन है why are metals are good conductor of heat and electricity. फिर जो मेटल्स होते हैं वो गुड कंडक्टर ऑफ हीट और इलेक्ट्रिसिटी होते हैं, इसका रीजंस क्या है? तो इसका आंसर है they contain free electrons. Friends metal की डेफिनेशन यही होती है कि मेटल आर इलेक्ट्रोपॉजिटिव, यहाँ पे लिख देता हूँ, metal are electropositive because they lose free दो because they lose electron, ठीक है। इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इस वजह से फ्रेंड्स ये जो ना इलेक्ट्रॉन को लूज करते हैं और इस कारण इसी वजह से फ्रेंड्स जो मेटल्स होते हैं वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं और हीट होते हैं। गुड कंडक्टर का मतलब फ्रेंड्स ये होता है कि इसमें से जो इलेक्ट्रिसिटी है ना या हीट होता है वो पास कर जाता है, मतलब ट्रांसफ़र कर जाता है। इंपॉर्टेंट है ये। अगला क्वेश्चन है nuclear fission reaction is started by impact of. Friends मैंने आपको ऊपर ही बताया था कि जो न्यूक्लियर रिएक्शन होता है वो मेनली दो टाइप्स के होते हैं। एक होता है न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन, यहाँ पे लिख देता हूँ न्यूक्लियर फ्यूजन, दूसरा होता है फ्रेंड्स न्यूक्लियर फिजन, ठीक है। यहाँ पे हमारी बात हो रही थी न्यूक्लियर फिजन रिएक्शन की, ठीक है। मैंने आपको बताया न्यूक्लियर फिजन रिएक्शन को हम चेन रिएक्शन भी बोलते हैं, ठीक है। और हमसे पूछा गया था कि इस रिएक्शन को स्टार्ट करने के लिए किसका इंपैक्ट कराया जाता है, तो इसको आपको पता होना चाहिए न्यूट्रॉन्स का इंपैक्ट कराया जाता है न्यूक्लियर फिजन को रिएक्शन को स्टार्ट करने के लिए। और फ्रेंड्स ये जो न्यूक्लियर फिजन है ये मैंने बहुत डिटेल में समझा हुआ है, आप मेरी बाकी वीडियोस भी जरूर देख लेना साइंस वाले, उसमें बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा on which principle transformer works. जो ट्रांसफार्मर होता है वो किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है, तो मैंने आपको ऊपर बता चुका हूँ म्यूचुअल इंडक्शन पे वर्क करता है और ये स्टेप अप और स्टेप डाउन करता है इसी वोल्टेज को। अगला क्वेश्चन है what is the unit of measurement of noise. Noise को मेजर करने के लिए किस यूनिट का प्रयोग होता है, तो आंसर है डेसिबल का प्रयोग होता है। अगला क्वेश्चन है chalk use in tubelight is basically. Friend जो ट्यूबलाइट में हम चॉक यूज़ करते हैं वो बेसिकली क्या होता है, तो आंसर है वो एक तरह का इंडक्टर होता है। अगला क्वेश्चन है boiling point of water depends on. Friends पानी का जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो किस पे डिपेंड करता है, तो आंसर इसका एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे डिपेंड करता है। अगला क्वेश्चन है when a ship enters the sea from a river what will be the effect on ship. Friends कभी भी कोई शिप जो होता है वो सी से मतलब समुद्र से अगर वो रिवर में एंटर करता है तो उस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, तो आंसर इसका इट राइजेज अ लिटिल, मतलब थोड़ा सा ऊपर उठ जाएगा। अगला क्वेश्चन है what is the indication what what is indicated by the colour of star. Friends जो स्टार होते हैं आपने देखा होगा टिमटिमाते रहते हैं, ठीक है, और साथ साथ में अलग अलग कलर के होते हैं। तो फ्रेंड्स वो जो कलर होता है ना वो किस कारण से, मतलब वो क्या बताता है हमें, तो आंसर इसका टेम्परेचर बताता है। मतलब फ्रेंड्स अलग अलग टेम्परेचर पे अलग अलग कलर होता है स्टार का। और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, एग्जाम में कई बार पूछा गया। फ्रेंड्स मैं आपको सारे क्वेश्चन ही इंपॉर्टेंट लेकर आया हूँ, वही क्वेश्चन लेकर आया हूँ जो क्वेश्चन एग्जाम में बार बार पूछे जा रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं अगले एग्जाम में जरूर रिपीट होंगे। और फ्रेंड्स आप एग्जाम से पहले सभी क्वेश्चन अच्छे से रट लेना। वीडियो पसंद आई तो अपने वीडियो को लाइक जरूर करिए।
अगला क्वेश्चन है hertz hertz is a unit of measuring the. Friend जो हर्ट्स है वो किस किसको मेजर करने के लिए यूज़ होता है? तो आंसर इसका फ्रीक्वेंसी ऑफ वेव्स को मेजर करने के लिए हर्ट्स यूज़ होता है। और फ्रेंड्स फ्रीक्वेंसी की यूनिट ना हर्ट्स ही होती है। अगला क्वेश्चन है fuse wire made up of which type of material. Friends मैंने आपको ऊपर ही बताया था कि फ्यूज़ वायर जो होता है वो किसी भी इलेक्ट्रिक मतलब जो भी हमारा सर्किट है उसको बचाने के लिए, ज़्यादा वोल्टेज या करंट आ जाए उसे बचाने के लिए यूज़ करते हैं, पर वो किस चीज़ का बना होता है? तो आंसर है इसका लो रेजिस्टेंस और हाई मेल्टिंग पॉइंट। मतलब फ्रेंड्स फ्यूज़ का एक प्रॉपर्टी होती है, जो फ्यूज़ होता है इसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ही कम होता है, मतलब कि अगर ज़्यादा कभी भी ज़्यादा करंट आ जाए तो फ्रेंड्स ये ना फ्यूज़ ना ब्रस्ट कर जाता है, ठीक है, इसलिए इसका लो मेल्टिंग पॉइंट होता है। और दूसरा फ्रेंड्स ये क्या है, लो रेजिस्टेंस होता है, मतलब कि अगर जब हम सर्किट में इसको लगा भी देते हैं ना तो जो हमारी कंडक्टिविटी होती है उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है, ये इसकी प्रॉपर्टी होती है। अगला क्वेश्चन है a bomb explode on the moon, we hear it sound on earth after how much time. Friends question का मतलब ये है कि अगर मून पे कोई बॉम्ब ब्लास्ट होता है तो उसकी आवाज़ हमें अर्थ पे कितनी देर के बाद सुनाई देगी? तो उसका आंसर है we can not hear the sound of explosion, मतलब कि उस साउंड की आवाज़ हमें सुनाई नहीं देगी। फ्रेंड्स इसका रीज़न ये है कि मून पे कोई एटमॉस्फेयर नहीं है, ठीक है, और साउंड को प्रोपोगेट करने के लिए एटमॉस्फेयर चाहिए, मीडियम चाहिए, लेकिन मून के ऊपर कोई मीडियम नहीं है, कोई एटमॉस्फेयर नहीं है, इस वजह से जो मून पे जो ब्लास्ट होगा वो हमें अर्थ पे सुनाई नहीं देगा, मतलब हमारे प्लेनेट पे सुनाई नहीं देगा। अगला क्वेश्चन है conversion of chemical energy into electrical energy occurs in. Friends हमारे घरों में जो बैटरी होती है, ठीक है, जो हम इन्वर्टर यूज़ करते हैं, आपको पता है फ्रेंड्स उसके अंदर केमिकल रिएक्शन होता है, ठीक है, केमिकल रिएक्शन होने के बाद हमें इलेक्ट्रिसिटी मिलती है, और यही हमारा क्वेश्चन था conversion of chemical energy into electric energy occurs in. तो आपका आंसर क्या हुआ, हमारे घर में जो बैटरी होती है वो परफेक्ट एग्जाम्पल है, तो यही मैंने यहाँ पे आंसर भी लिखा हुआ है। फ्रेंड्स जो हमारे मोबाइल फ़ोन की जो बैटरी होती है, ठीक है, उसके अंदर जो लिथियम बैटरी यूज़ होती है, उस बैटरी के अंदर भी केमिकल रिएक्शन होता है, उस केमिकल रिएक्शन से ही इलेक्ट्रिक मतलब बिजली पैदा, मतलब कि जो भी बोल लो आप, जिससे कि हमारा मोबाइल फ़ोन रन करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है working of atom bomb is based on the principle of. जो एटम बम होता है, मैंने आपको ऊपर ही बताया कि जो न्यूक्लियर फिजन रिएक्शन है, ठीक है, न्यूक्लियर फिजन रिएक्शन है, उसको हम एटम, उसको एटम बम भी बोलते हैं, ठीक है, और ये एटम बम ना न्यूक्लियर फिजन रिएक्शन के प्रिंसिपल पे वर्क करता है। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है on which principle the signal is transmitted in optical fibre. मैं आपको ऊपर में करवा चुका हूँ कि जो ऑप्टिकल फाइबर है वो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन फिनोमिना पे वर्क करता है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आया हुआ है। फ्रेंड्स जो भी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बन सकता है ना, सभी क्वेश्चन मैं आपको करवा रहा हूँ, बहुत ही डिटेल में समझा रहा हूँ आपको। क्वेश्चन नंबर 379 कर लेते हैं, zero kelvin is equivalent to. Friend जो जीरो केल्विन होता है उसकी वैल्यू कितनी होती है? तो आपको पता होना चाहिए minus two seventy three degree Celsius जो है वो जीरो केल्विन की वैल्यू होती है। क्वेश्चन नंबर 380 कर लेते हैं, the least distance of distant vision of human eye. Friends हमारी आंखों को क्लियर देखने के लिए जो लीस्ट डिस्टेंस होता है वो कितना होता है? तो आंसर इसका 25 सेंटीमीटर होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which phenomena establish the transverse nature of light. Friends वो कौन सा फिनोमिना जिसने ये प्रूव किया था जो लाइट है वो ट्रांसवर्स नेचर का है? तो आंसर है पोलराइजेशन, जो फिनोमिना था उसने प्रूव किया था। अगला क्वेश्चन है which apparatus is use to locate a submerge object. Friends पानी के अंदर देखने के लिए, समुद्र के अंदर देखने के लिए हम कौन सा अपरेटस यूज़ करते हैं? तो आंसर इसका सोनार यूज़ करते हैं। फ्रेंड्स जो सोनार है इसका फुल फॉर्म आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसका फुल फॉर्म है साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। यहाँ पे लिखता हूँ साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग, इसका फुल फॉर्म होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा if electric resistance is to be decrease then the number of resistance should be connected in. Friends अगर हमें जो इफेक्टिव रेजिस्टेंस है उसको कम करना है तो हमें रेजिस्टेंस को कैसे कनेक्ट करना पड़ेगा? तो आंसर इसका पैरेलल में कनेक्ट करना पड़ेगा। मैं आपको प्रूफ करके बताता हूँ। फ्रेंड्स सपोज करो रेजिस्टेंस है ये, ये आर वन रेजिस्टेंस है, ये आर टू रेजिस्टेंस है और ये आर थ्री रेजिस्टेंस है, ठीक है। अगर मैं इसे सीरीज में कनेक्ट करता हूँ, सपोज करो फ्रेंड्स इसकी वैल्यू टू ओम है, इसकी वैल्यू भी टू ओम है, इसकी वैल्यू भी टू ओम है। अगर मैं इसे सीरीज में कनेक्ट करूंगा, मैं आपको फ्रेंड्स ये प्रूव करवाऊंगा अभी, ठीक है, सीरीज में करूंगा तो सीरीज में वैल्यू होती है R one plus R two plus R three. तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारी वैल्यू कितनी आई, two plus two plus two, कितना आया, सिक्स ओम आया, ठीक है। मतलब सिंपली यहाँ पे ऐड हो गया। बट फ्रेंड्स पैरेलल के केस में क्या होता है, यहाँ पैरेलल में लिखता हूँ तो हमारा फॉर्मूला चेंज हो जाता है, वो होता है R one upon R one, one upon R two plus one upon R three. फिर जब आप इसको ऐड करोगे तो ये वैल्यू बहुत ही कम आती है। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे प्रूव कर दिया कि अगर हमें रेजिस्टेंस को कम करना है, इफेक्टिव रेजिस्टेंस को, तो हमें उन्हें पैरेलल में कनेक्ट करना पड़ेगा और ये मैंने यहाँ पे आपको प्रूव भी किया। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, who is known as the father of Indian constitution. Father of Indian constitution किसे कहा जाता है? तो आंसर है डॉक्टर बी आर अंबेडकर को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, who propose the preamble before the drafting committee of the constitution. Friends drafting committee के सामने प्रियम्बल को किसने प्रस्तुत किया था? तो आंसर है जवाहरलाल नेहरू ने प्रस्तुत किया था। अगला क्वेश्चन हमारा है what is the correct nomenclature of India according to the preamble. Preamble के अकॉर्डिंग जो इंडिया का करेक्ट नॉमेनक्लेचर है वो क्या है? तो आंसर है sovereign, socialist, secular and democratic republic. अगला क्वेश्चन है Indian constitution is regarded in which form. जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है वो किस फॉर्म में रिगार्ड किया जाता है? तो आंसर है federal in form and unitary in spirit माना जाता है हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। अगला क्वेश्चन है how many fundamental rights are mention in Indian constitution. Indian constitution में मतलब हमारे संविधान में कितने फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं? तो आपका आंसर है सिक्स। फ्रेंड्स पहले सेवन होते थे लेकिन अब सिक्स है। अगला क्वेश्चन है हमारा, if the president rule is impose in a state it means that state is ruled by. Friends अगर किसी भी राज्य के ऊपर प्रेसिडेंट रूल लगा है तो उस राज्य को कौन चलाएगा? तो आंसर है गवर्नर ऑफ द स्टेट, मतलब उस राज्य का जो गवर्नर होगा वो स्टेट को चलाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, which article can not be suspended even during emergency. Emergency के टाइम पे वह कौन सा आर्टिकल है जो कि सस्पेंड नहीं होता? तो आंसर इसका आर्टिकल ट्वेंटी एंड ट्वेंटी वन जो है वो सस्पेंड नहीं होता है।
अगला क्वेश्चन है, in Indian in India how many times national emergency has been declare. हमारे देश में अब तक कितनी बार नेशनल इमरजेंसी लगा है? तो आंसर इसका तीन बार लगा है, मतलब थ्री टाइम्स। अगला क्वेश्चन हमारा था, Indian constitution has borrowed the ideas of preamble from which country. Friends हमारे संविधान ने जो आइडियाज है प्रियम्बल का वो किस देश के संविधान से लिया है? तो आंसर है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ यूएसए, मतलब यूएसए के संविधान से लिया है आइडियाज ऑफ प्रियम्बल। अगला क्वेश्चन हमारा है, parliamentary form of government is taken from the constitution of which country which country. Friend हमारे देश के संविधान ने जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है वो किस देश के संविधान से लिया है? तो आंसर होगा आपका ब्रिटेन से लिया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं हम, इंपॉर्टेंट है ये भी। Fundamental right is taken from the constitution of which country. Friend जो फंडामेंटल राइट है वो किस देश के किस देश से लिया गया है? तो आंसर इसका यूएसए से लिया गया है। फ्रेंड्स मैं आपको इतने ज़्यादा क्वेश्चन इसलिए करवाता हूँ क्योंकि फ्रेंड्स देखो मेरा मेन मोटिव यही है कि अगर आप मेरी वीडियो से पढ़ रहे हो ना तो मैक्सिमम क्वेश्चन आपको अपने एग्जाम में देखने को मिल जाए। फ्रेंड्स मैं ऐसा नहीं करता कि दस क्वेश्चन करवा दिए, बीस क्वेश्चन करवा दिए, पचास क्वेश्चन करवा दिए। फ्रेंड्स आप, आप सबको पता है कि दस बीस पचास सौ क्वेश्चन पढ़ के कुछ नहीं होने वाला आज की डेट में। अगर आपको कोई भी एग्जाम क्लियर करना है कम से कम फ्रेंड्स आपको जीके के ना दस हज़ार क्वेश्चन पढ़ने ही पड़ेंगे, तब जाके आप ninety percent question ninety percent question करके आओगे। मेरा मेन टारगेट यही है कि मैं आपको इतने क्वेश्चंस करवाता हूँ, वो सब कुछ क्वेश्चन सभी करवाता हूँ आपको क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। फ्रेंड्स अगर वीडियो आपको पसंद आ रही है, फ्रेंड्स अगर आपको मेरा एफर्ट पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करिए और सब्सक्राइब भी बहुत सब ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड के साथ करिए। क्वेश्चन नंबर थ्री नाइन्टी फाइव का रहते हैं, Indian constitution borrowed the scheme of Indian federation from the constitution of which country. Friends हमारे संविधान ने जो स्कीम है इंडियन फेडरेशन का वो किस देश के संविधान से लिया है? तो आंसर इसका कनाडा से लिया है, Indian federation, scheme of Indian federation. अगला क्वेश्चन हमारा है, what is the constitutional name of our country. संविधान के अनुसार हमारे देश का नाम क्या है? तो आंसर इसका इंडिया, that is Bharat. Seven कर लेते हैं, which right was describe by doctor B R Ambedkar as the heart and the soul of the constitution. B R Ambedkar ने किसे heart and soul of the constitution कहा है? तो आंसर इसका राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज को डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने the heart and the soul of the constitution कहा है। अगला क्वेश्चन है, which article describe that person voluntary acquiring citizenship of a foreign state no longer to the citizen of India. Friends किस आर्टिकल में यह बताया गया है कि अगर कोई भी इंसान, कोई भी नागरिक अगर इच्छा अनुसार दूसरे देश का नागरिकता ग्रहण कर लेता है तो वो भारत का नागरिक नहीं कहलाएगा। तो आंसर है आर्टिकल नाइन में ये बताया गया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, from which country constitution of India has adopted fundamental duty. हमारे देश ने फंडामेंटल ड्यूटीज जो है वो किस देश के संविधान से लिया है? तो आंसर इसका यूएसएसआर। फ्रेंड्स यूएसएसआर को हम कहते हैं रशिया। अगला क्वेश्चन हमारा है, the rule of law is taken from the constitution of which country. Friend जो रूल ऑफ लॉ है वो किस देश के संविधान से लिया गया है? तो आंसर इसका ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है। अगला क्वेश्चन हमारा है, directive principle is taken from the constitution of which country. जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल है वो किस देश के संविधान से लिया गया है? तो आंसर इसका आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है। अगला क्वेश्चन हमारा है, concurrent list is taken from the constitution of which country. जो कॉन्कुरेंट लिस्ट है वो किस देश के संविधान से लिया गया है? तो आंसर है ऑस्ट्रेलियन कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है।
अगला क्वेश्चन हमारा है the mercury and the sodium street lamp light because of. Friend जो मरकरी लैंप आपने देखा होगा लगा होता है रोड के साइड में, या सोडियम स्ट्रीट लैंप होता है, वो किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है? तो आंसर इसका एटम, एटॉमिक एमिशन पे वर्क करता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है acid rain is due to air pollution by which substance. Friends आपको पता है कि जो हमारे जो, जो ताजमहल है, ठीक है, ताजमहल का जो फ्रेंड्स जो कलर है ना, आपने देखा होगा वो येलो कलर का होता जा रहा है, ठीक है। येलो कलर क्यों हो रहा है फ्रेंड्स? एसिड रेन के कारण हो रहा है फ्रेंड्स, इस वजह से। और एसिड रेन क्यों होता है तो फ्रेंड्स आपको बताना चाहिए कि बारिश में नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड के मिल जाने से एसिड रेन होता है, और ये काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल है इंसानों के लिए और जो भी जितने भी बिल्डिंग्स होते हैं उनके लिए हार्मफुल होता है ये एसिड रेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है अमोनिया जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला एन एच थ्री होता है, सिंथेसाइज थ्रू विच प्रोसेस। में जो अमोनिया है वो किस प्रोसेस के थ्रू बनाया जाता है? तो आंसर है हैबर्स प्रोसेस के थ्रू बनाया जाता है। अगला क्वेश्चन हमारा है रेडियम इज एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम। जो रेडियम है वो किससे मतलब किससे एक्सट्रैक्ट किया जाता है? तो आंसर इसका पिच ब्लेंडे से एक्सट्रैक्ट किया जाता है, ये इसका और का नाम है। अगला क्वेश्चन हमारा है tubelight is filled with which gas. जो ट्यूबलाइट है वो किस गैस से फिल्ड होता है? तो आंसर है मरकरी वेपर एंड आर्गन। अगला क्वेश्चन हमारा है which gas is used in welding. Welding में कौन सी गैस यूज होती है? तो आंसर है acetylene and oxygen gas use होती है वेल्डिंग में। अगला क्वेश्चन हमारा है name the water soluble vitamin. वह कौन से विटामिन है जो कि वाटर सॉल्युबल हैं? तो आंसर है जो विटामिन बी है और जो विटामिन सी है ये वाटर सॉल्युबल है। अगला क्वेश्चन हमारा है iron metal is extracted from which ore. Friend जो आयरन मेटल है वो किस ओर से एक्सट्रैक्ट किया जाता है? तो आंसर इसका हेमेटाइट ओर से एक्सट्रैक्ट किया जाता है आयरन को। फ्रेंड्स जो ओर होता है इसकी डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए। फ्रेंड्स ओर एक तरह का मिनरल होता है जिसमें से हम कोई भी मेटल जो है ना वो निकालते हैं। और फिर जो आयरन है जिसका सिंबल एफ ई होता है, ठीक है, इसका सिंबल भी आपको याद रखना है, सिंबल इसका एफ ई होता है और ये हेमेटाइट ओर से निकाला जाता है। अगला क्वेश्चन हमारा है non stick coating in utensils is of which material. Friends हम अपने घरों में जो नॉन स्टिक बर्तन यूज़ करते हैं, ठीक है, आपने देखा होगा नॉन स्टिक बर्तन होते हैं जिसको, जिसके लिए फ्रेंड्स लकड़ी का हमें वो मिलता है, मतलब जिससे कि हम यार क्या बोलते हैं उसको, कुछ भी पलटना हो, ठीक है, जिस चम्मच टाइप का मिलता है, लकड़ी का होता है, ठीक है। और वो नॉन स्टिक जो बर्तन होते हैं उस पर किस चीज़ की कोटिंग होती है? तो उसका आंसर है टेफ्लॉन की कोटिंग होती है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया है। अगला क्वेश्चन हमारा है name the compound responsible for hardness of water. Friends hardness of water में कौन सा कंपाउंड होता है? तो आंसर इसका bicarbonate of calcium and magnesium होता है हार्डनेस ऑफ वाटर में, मतलब टेम्प्रेरी हार्डनेस ऑफ वाटर में, ठीक है, आपने ये ध्यान रखना है टेम्प्रेरी हार्डनेस। उसके बाद मैंने आपको बताया, ऊपर मैंने आपको टेम्परेरी हार्डनेस बताया, अब आते हैं परमानेंट हार्डनेस पे। क्वेश्चन हमारा है name the compound responsible for permanent hardness of water. तो इसका आंसर रहेगा sulphates and chlorides of calcium and magnesium. ये फ्रेंड्स आपको याद कर लेना है क्योंकि इस पे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है name the gases use for ripening raw fruits. Fruits को पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग होता है? तो आंसर है इथाइलिन और एसिटाइलिन गैस का प्रयोग होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा eggshell is made up of which element. Friend जो अंडे का जो कवर होता है जिसको हम एगशेल बोलते हैं वो किसका बना होता है? तो आंसर है कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। अगला क्वेश्चन है what is the chemical name of washing soda. Friend जो वॉशिंग सोडा होता है उसका केमिकल नेम क्या होता है? तो आंसर है सोडियम कार्बोनेट जो है वो केमिकल नेम है वॉशिंग सोडा का। अगला क्वेश्चन हमारा है fuse wire is made up of which element. Friends ये जो फ्यूज वायर पे जितने भी क्वेश्चन बनते थे ना वो सब मैं आपको करवा दिया मैंने, ठीक है। चार क्वेश्चन करवाए मैंने आपको फ्यूज वायर पे। और जो फ्यूज वायर होता है फ्रेंड्स वो लीड लेड और टिन का बना होता है, ठीक है। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें लेड की, इसका जो फ्रेंड्स सिंबल होता है वो पी बी होता है और टिन का सिंबल होता है एस एन। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं हम। अगला क्वेश्चन है हमारा why zinc zinc phosphide is use. Friends zinc phosphide है वो हम क्यों यूज़ करते हैं? तो आंसर इसका रैट पॉइजन। और फ्रेंड्स आपने एक ऐड देखा होगा कि टीवी में ऐड आता था कि चूहा ये दवाई खाए और मरे घर के बाहर जाकर, ठीक है। तो फ्रेंड्स उस जो जो केमिकल वहाँ पे यूज़ होता था ना उसमें जिंक फॉस्फाइड ही यूज़ होता था। और जिंक फॉस्फाइड की फ्रेंड्स एक प्रॉपर्टी होती है, जब चूहा इसे खाएगा ना वो ओपन एटमॉस्फेयर, उसको मतलब कि ओपन एटमॉस्फेयर चाहिए, ठीक है। और वही यही फिनोमिना इन्होंने अपने ऐड में डाल दिया कि जब चूहा रेड मतलब जिंक फॉस्फाइड को खाएगा तो वो बाहर जाके मरेगा, ठीक है। मतलब फ्रेंड्स वो आपको एक तरह का बेवकूफ़ बनाते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है during the process of rusting the weight of iron is. Friends question का मतलब ये है कि जब भी आयरन के ऊपर जंग लग जाता है तो उस टाइम आयरन के वेट पे क्या इफेक्ट पड़ता है? तो आंसर इसका वेट जो है बढ़ जाता है। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें रस्टिंग की, इसकी डेफिनेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। रस्टिंग की डेफिनेशन होती है it is a chemical process, ठीक है। ये एक तरह का केमिकल प्रोसेस है। और आपसे रस्टिंग का ना फ्रेंड्स फार्मूला पूछा जा सकता है। रस्टिंग का फार्मूला होता है F E two O three multiply X molecule of H two O. Friends ये जो X molecule of H two O है ये ना मॉइस्चर है या बोलो वाटर है, ठीक है। और ये जो F E two O three है फ्रेंड्स ये आयरन है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं name the fat soluble vitamin. Fat soluble vitamin कौन से होते हैं? तो आपका आंसर होगा vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin की जो के जो है ये फैट सॉल्युबल विटामिन हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है common preservative in food processing industry is. Friend जो कॉमन प्रिजर्वेटिव हम यूज़ करते हैं फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज़ में, जैसे कि आप, आपके घर में जो टोमेटो सॉस होता है ताकि वो ख़राब ना हो, या फिर अचार जो होता है ना पिकल, उसमें फ्रेंड्स हम एक फूड कॉमन प्रिजर्वेटिव यूज़ करते हैं ताकि वो काफ़ी दिनों तक ख़राब ना हो। तो फ्रेंड्स वो होता है benzoic acid and sodium benzoate. ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं first organic compound synthesized in laboratory by whom. पहला ऑर्गेनिक कंपाउंड कौन सा था जो कि लैबोरेटरी में बनाया गया था और किसके द्वारा बनाया गया था? तो आंसर इसका यूरिया बनाया गया था और ये जो बनाने वाले थे वो थे फ्रेडरिच वोलर। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं अभी रात के दो बज रहे हैं, ठीक है, और आपके एग्जाम आने वाले हैं फ्रेंड्स, इसलिए मैं आपके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स की डिमांड आई थी इसलिए बना रहा हूँ मैं फ्रेंड्स मैं आपको, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है cobalt is found in which vitamin. जो कोबाल्ट है वो किस विटामिन में पाया जाता है? तो आंसर इसका विटामिन जो बी ट्वेल्व है उसमें पाया जाता है कोबाल्ट। अगला क्वेश्चन हमारा है aluminium metal is extracted from which ore. Friend जो अल्युमिनियम है वो किस ओर से निकाला जाता है? तो आंसर इसका बॉक्साइट ओर से एल्युमिनियम को निकाला जाता है। अगला क्वेश्चन हमारा है which agent is use is is used as seed in artificial rain. Artificial rain में हम किसका इस्तेमाल करते हैं? तो आंसर इसका सिल्वर आयोडाइड का यूज़ करते हैं। यहाँ पर सिल्वर आयोडाइड का फॉर्मूला होता है ए जी आई। अगला क्वेश्चन हमारा है which acid is present in bee sting. Friends कभी भी अगर आपको मधुमक्खी काटती है तो उससे कौन, उसमें जो जहर होता है वो कौन सा एसिड होता है? तो आंसर इसका मिथेनोइक एसिड होता है। अगला क्वेश्चन हमारा है copper metal is extracted from which ore. Friend जो कॉपर है वो किस ओर से निकाला जाता है? तो आंसर है कॉपर पायराइट से निकाला जाता है कॉपर मेटल। अगला क्वेश्चन हमारा है what blackens the silver shine. Friends आपने देखा होगा कि अगर आपके पास चांदी का कोई भी ज्वेलरी है कुछ टाइम के बाद फ्रेंड्स उसकी जो सरफेस है थोड़ी सी काली काली होनी शुरू हो जाती है। तो फ्रेंड्स वो किस कारण से होती है? तो आंसर इसका जो एटमॉस्फेयर में ओजोन गैस होता है फ्रेंड्स उसके कारण से जो सिल्वर होता है फ्रेंड्स तो थोड़ा थोड़ा काला होना शुरू हो जाता है। अगला क्वेश्चन हमारा है which element is use to prepare fire proof and water proof cloth. Friends वो कौन सा एलिमेंट है जो कि हमारे जो जिसका इस्तेमाल फायर प्रूफ और वाटर प्रूफ कपड़े बनाने में होता है? तो आंसर है कैल्शियम हाइड्राइड। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। Which material is used in making of safety matches. Safety matches बनाने के लिए किस मटेरियल का प्रयोग होता है? तो आंसर इसका रेड फॉस्फोरस का प्रयोग होता है। अगला क्वेश्चन हमारा है chloroform in sunlight forms which poison gas. जो क्लोरोफॉर्म होता है अगर वो सनलाइट की प्रेजेंस में आए तो कौन सी पॉइजनस गैस बनाता है? तो आंसर इसका फॉस्जीन बनाता है। अगला क्वेश्चन है which catalyst is use for the synthesis of sulphuric acid by contact process. वह कौन सा कैटलिस्ट है जिसका प्रयोग हम करते हैं सल्फ्यूरिक एसिड को बनाने में कॉन्टैक्ट प्रोसेस में? तो आंसर है इसका प्लेटिनम का हम इस्तेमाल करते हैं। और फिर जो सल्फ्यूरिक एसिड होता है इसका फॉर्मूला होता है एच टू एस ओ फोर, यहाँ पे लिख देता हूँ। अगला क्वेश्चन हमारा है इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स आर. फ्रेंड जो इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स होते हैं वो कौन से होते हैं? तो आंसर इसका जो नॉन मेटल होता है उसको हम इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स बोलते हैं। फ्रेंड देखो जो इलेक्ट्रोनेगेटिव जो नॉन मेटल होता है ना इसकी डेफिनेशन होती है नॉन मेटल, डेफिनेशन में ही फ्रेंड्स आपको सब कुछ पता लग जाएगा, ठीक है। नॉन मेटल आर इलेक्ट्रोनेगेटिव, ठीक है, इलेक्ट्रोनेगेटिव, ठीक है, बिकॉज दे एक्सेप्ट इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, ये इसकी डेफिनेशन है, ठीक है। इसमें दो दो क्वेश्चंस बनते हैं। नॉन मेटल्स आर इलेक्ट्रोनेगेटिव, ठीक है, हमसे क्वेश्चन में ये पूछा गया था कि नॉन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कौन होते हैं, तो आपको पता लग गया नॉन मेटल होते हैं। एक क्वेश्चन आपसे एग्जाम में ये पूछा जाएगा कि वह कौन से एलिमेंट होते हैं जो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करते हैं, मतलब इलेक्ट्रॉन को लेते हैं, तो आपका आंसर होगा नॉन मेटल। अगला क्वेश्चन भी बहुत आसान है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट्स आर, तो फ्रेंड्स इसका आंसर है मेटल। अब इसकी डेफिनेशन होती है मेटल आर इलेक्ट्रोपॉजिटिव। फ्रेंड्स ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, electropositive because they लूज इलेक्ट्रॉन, ठीक है, मतलब ये इलेक्ट्रॉन को रिलीज करते हैं, लूज इलेक्ट्रॉन। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं हम, which metal is liquid at room temperature. Friends देखो जो मेटल होता है ना, इसकी प्रॉपर्टी होती है कि ये सॉलिड होते हैं, ठीक है, रूम टेम्परेचर पे। बट फ्रेंड्स एक अकेला नॉन मेटल, अकेला एक मेटल है, अकेला एक मेटल है जो कि लिक्विड होता है रूम टेम्परेचर पे। तो आपका आंसर है मरकरी और गैलियम। जो मरकरी और गैलियम है ये लिक्विड होते हैं रूम टेम्परेचर पे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, the element common to all acid is. Friends वह कौन सा एलिमेंट है जो कि हर एसिड में पाया जाता है? तो आंसर इसका हाइड्रोजन, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, which substance is used in nuclear reactor as a moderator. Nuclear reactor में हम मॉडरेटर किसको यूज़ करते हैं? तो आंसर इसका ड्यूटेरियम ऑक्साइड यानी डी टू ओ को यूज़ करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है chemical name of aspirin. Friend जो हम ड्रग लेते हैं एस्पिरिन, ठीक है, वो उसमें कौन सा केमिकल पाया जाता है? तो आंसर इसका एसिटाइल सैलिसाइक्लिक एसिड पाया जाता है एस्पिरिन में। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें एस्पिरिन जो मेडिसिन होती है फ्रेंड्स, इसका मेनली काम क्या होता है, जो फीवर होता है, हमारे बुखार होता है, उसको कम करने के लिए इस्तेमाल होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा petroleum is found in which type of rock. Friends जो पेट्रोलियम होता है वो किस टाइप के रॉक में मिलता है? तो आंसर इसका सेडिमेंट्री रॉक में मिलता है पेट्रोलियम। अगला क्वेश्चन है name the acid that present in orange. Friends orange में कौन सा एसिड पाया जाता है? तो आंसर इसका सिट्रिक एसिड पाया जाता है। अगला क्वेश्चन हमारा है which gas is known as laughing gas. वह कौन सा गैस है जिसे कि लाफिंग गैस भी कहते हैं? तो आंसर इसका एन टू ओ को लाफिंग गैस कहा जाता है। अगला क्वेश्चन हमारा है lead pencil contain which substance. तो आंसर इसका ग्रेफाइट। फ्रेंड्स आपको ना ये क्वेश्चन घुमा के पूछा जाता है, आपसे एग्जाम में ये पूछा जाएगा कि लेड पेंसिल में, लेड पेंसिल में लेड कितना होता है, ठीक है। पर आप ध्यान रखना है कि लेड पेंसिल में ना लेड जीरो होता है, मतलब लेड नहीं होता, लेड पेंसिल में ग्रेफाइट होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा है which gas is use in filling electric bulb. Electric bulb में कौन सी गैस फिल की हुई होती है? तो आंसर है इसका आर्गन गैस जो है वो फिल की हुई होती है। फ्रेंड्स अगर हम बात करें आर्गन की, इसका जो फ्रेंड सिंबल होता है वो ए आर होता है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं the metal constitution of chlorophyll. Friend देखो आपको पता होना चाहिए कि जो पेड़ होते हैं, पौधे होते हैं, उनकी जो पत्तियां होती हैं, मतलब उनकी जो लीव्स होते हैं वो हरे रंग के होते हैं, ठीक है। हरे रंग के कारण होने के कारण फ्रेंड्स ये होता है कि उनमें ना क्लोरोफिल होता है। और हमारा क्वेश्चन ये था कि जो क्लोरोफिल होता है उसमें कौन सा मेटल पाया जाता है? तो आपका आंसर होगा मैग्नीशियम पाया जाता है क्लोरोफिल में। और फ्रेंड्स आपसे ना मैग्नीशियम का जो सिंबल है पूछा जा सकता है, इसका सिंबल होता है एम जी। और फ्रेंड्स आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जो हमारा ब्लड होता है, मतलब जो हमारा खून होता है, उसका कलर रेड क्यों होता है? तो आंसर है इसका उसके अंदर हीमोग्लोबिन होता है, ठीक है। यहाँ पर लिख देता हूँ, हीमोग्लोबिन के कारण जो हमारा खून है वो लाल रंग का होता है। और आपसे एग्जाम में ये पूछा जाएगा कि जो हीमोग्लोबिन होता है उसमें कौन सा मेटल पाया जाता है? तो आपको पता होना चाहिए हीमोग्लोबिन में आयरन, मतलब हमारे खून में आयरन मेटल पाया जाता है और आयरन का जो सिंबल होता है वो एफ ई होता है, ठीक है फ्रेंड्स। ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन थी, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन हमारा है suspension of fundamental during emergency is taken from the constitution of which country. Friends हमारे संविधान ने कौन से संविधान से लिया है कि और अगर कभी भी इमरजेंसी लगे तो फंडामेंटल जो है, फंडामेंटल जो राइट है वो सस्पेंड हो जाता है। तो आंसर इसका जर्मनी के संविधान से लिया गया है ये। अगला क्वेश्चन है what is the minimum permissible age for employment in any factory और माइन। किसी भी फैक्ट्री या किसी भी खनन विभाग में काम करने के लिए कम से कम एज कितनी होनी चाहिए? तो आंसर है फोर्टीन ईयर्स होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन हमारा है in Indian constitution citizenship provision are enshrined in. हमारे संविधान में जो सिटीजनशिप का प्रोविजन है वो कौन से पार्ट में दिया गया है? तो आंसर इसका पार्ट टू में दिया गया है। अगर हम बात करें आर्टिकल्स में, आर्टिकल फाइव से लेके वन में, फाइव से लेके इलेवन तक में सिटीजनशिप के बारे में बताया गया है। अगला क्वेश्चन हमारा है in Indian constitution right to constitutional remedies comes under. Friends हमारे संविधान में जो राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी है वो किसके अंदर आता है? तो आंसर इसका फंडामेंटल राइट के अंदर आता है। अगला क्वेश्चन हमारा है Indian constitution the method of election of president has been taken from which country. हमारे संविधान में जो राष्ट्रपति का जो इलेक्शन है वो किस देश के संविधान से लिया गया है? तो आंसर इसका आयरलैंड के देश से लिया गया है। आपको ऑप्शन में आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन भी लिखा हो सकता है, ठीक है, दोनों एक ही चीज़ है। अगला क्वेश्चन हमारा है who administers the oath of president of India. जो राष्ट्रपति है उसको जो शपथ होता है वो कौन दिलाता है? तो आंसर इसका चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है वो शपथ दिलाता है राष्ट्रपति को। अगला क्वेश्चन हमारा है under which article president of India can proclaim financial emergency. संविधान किस संविधान मतलब हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें कौन से आर्टिकल में ये बताया गया है कि जो राष्ट्रपति है वो फाइनेंशियल इमरजेंसी लगा सकता है? तो आंसर इसका आर्टिकल 360 के अंडर बता सकता है। और फ्रेंड्स आपसे ना एग्जाम में पूछा जाएगा कि हमारे देश में अब तक फाइनेंशियल इमरजेंसी कितने बार लगा है, तो आपका आंसर होगा जीरो, मतलब एक बार भी फाइनेंशियल इमरजेंसी नहीं लगा हमारे देश में। अगला क्वेश्चन हमारा है what is the total number of fundamental duties mention in our constitution. हमारे संविधान में कितने फंडामेंटल ड्यूटीज़ दिए गए हैं? तो आंसर इसका इलेवन। अगला क्वेश्चन हमारा है by which article untouchability is abolished under its practice is punishable. हमारे संविधान ने किस आर्टिकल में ये बताया गया है कि जो छुआछूत है उसको कम्प्लीटली रोक लगा दी गई है? तो आंसर है आर्टिकल सेवनटीन। अगला क्वेश्चन हमारा है how many writs, how many type of writ are there in our Indian constitution. हमारे संविधान में कितने तरह के रिट के बारे में बताया गया है? तो आंसर इसका फाइव टाइप्स। अगला क्वेश्चन हमारा है what are the constitution of Indian parliament. हमारे संविधान के कितने हिस्से हैं? तो आंसर इसका तीन है। एक है प्रेसिडेंट, सेकंड है काउंसिल ऑफ स्टेट जिसको कि हम राज्यसभा भी बोलते हैं, थर्ड है the house of the people जिसको हम लोकसभा बोलते हैं। मतलब फ्रेंड्स ये तीन पार्ट हैं। और आपको ना एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि जो the house of the people है वो किसे कहा जाता है? तो आपका आंसर होगा लोकसभा को कहा जाता है। अगर आपसे ये पूछा जाता है काउंसिल ऑफ स्टेट किसे कहा जाता है, तो आपका आंसर होगा राज्यसभा को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है who appoints governor of state in India. हमारे देश में जो गवर्नर है उसकी अपॉइंटमेंट कौन करता है? तो आंसर इसका प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, मतलब राष्ट्रपति जो है वो गवर्नमेंट की, वो गवर्नर की अपॉइंटमेंट करता है। अगला क्वेश्चन है how many members of upper house Rajya Sabha can be nominated by the president. Friend देखो राज्यसभा में आपको पता होना चाहिए कितने मेंबर जो है ना वो नॉमिनेट करता है राष्ट्रपति, तो आपका आंसर होगा बारह।
अगला क्वेश्चन है, in the forty second constitutional amendment 1976 which word was added to the preamble. Friends, जो फोर्टी सेकंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ था 1976 में, उसमें कौन सा शब्द जोड़ा गया था प्रस्तावना में, मतलब प्रियम्बल में? तो आपका आंसर होगा सेक्युलर वर्ड जोड़ा गया था हमारे प्रस्तावना में या आप बोलो प्रियम्बल में। अगला क्वेश्चन है, how many constitutional amendments to the constitution of India have been made so far. अब तक हमारे संविधान में कितनी बार अमेंडमेंट हो चुका है? तो आपका आंसर होगा 122 टाइम्स। अगला क्वेश्चन है, which type of democracy do we follow in India. हमारे देश में कौन सी डेमोक्रेसी फॉलो की जाती है? तो आंसर है इसका रिप्रेजेंटेटिव टाइप की डेमोक्रेसी फॉलो की जाती है हमारे देश में। अगला क्वेश्चन है, who was the right to right to decide whether a bill is a money bill और नॉट नॉट. किसके पास ये राइट होता है कि वो डिसाइड कर सकता है जो बिल है वो मनी बिल है या नहीं है? तो आंसर है स्पीकर ऑफ लोकसभा। अगला क्वेश्चन हमारा है, who is the first law officer of our country. हमारे कंट्री का जो फर्स्ट लॉ ऑफिसर होता है वो कौन होता है? तो आंसर है अटॉर्नी जनरल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the chairman of NITI Aayog. NITI Aayog का चेयरमैन कौन होता है? तो आंसर इसका प्राइम मिनिस्टर जो होता है वो नीति आयोग का चेयरमैन होता है। अगला क्वेश्चन है, on which date India become a sovereign democratic republic. Friends, हमारे देश जो है वो रिपब्लिक कब हो गया था? तो आंसर इसका 26 जनवरी 1950 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the chairman of drafting committee of the Indian constitution. जो ड्राफ्टिंग कमेटी है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, उसका चेयरमैन कौन था? तो आंसर इसका डॉक्टर जो बी आर अंबेडकर थे ना, बी आर अंबेडकर, वो चेयरमैन थे ड्राफ्टिंग कमेटी के। अगला क्वेश्चन है, who was the constitution adviser to the constitution assembly. Constitution assembly के जो कॉन्स्टिट्यूशन एडवाइजर थे वो कौन थे? तो आंसर है डॉक्टर जो है बी एन राव जो है ना, वो वो कॉन्स्टिट्यूशन एडवाइजर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Jammu and Kashmir state legislative assembly has tenure of. फिर जम्मू एंड कश्मीर की जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है उसका टेन्योर कितना होता है? तो आंसर है सिक्स ईयर्स का होता है, बाकी का होता है फाइव ईयर्स, मतलब बाकी स्टेट का फाइव ईयर्स होता है। अगला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, article 370 give special status to which state. फिर जो आर्टिकल 370 है वो कौन से राज्य में है लगा हुआ? तो आंसर है जम्मू एंड कश्मीर में ही जो है उसमें आर्टिकल 370 का स्पेशल स्टेटस मिला हुआ है। अगला क्वेश्चन है, right to privacy comes under which article. तो आंसर इसका आर्टिकल 21 के अंतर्गत आता है राइट टू प्राइवेसी। और फ्रेंड्स आपसे एग्जाम में क्वेश्चन और भी पूछा जाएगा कि जो फ्रेंड्स ये पूछा जाएगा कि जो आर्टिकल 35 ए है वो कौन से स्टेट में है तो लगा हुआ है? तो आंसर इसका जम्मू एंड कश्मीर में लगा हुआ है। अगला क्वेश्चन है, the term of office of vice president of India is. Friend जो हमारे देश का जो वाइस प्रेसिडेंट होता है उसका ऑफिशियल कार्यकाल कितना होता है? तो आंसर इसका फाइव ईयर्स होता है। अगला क्वेश्चन हमारा है, which state has bicameral legislative. वह कौन सा राज्य है हमारे देश का जहाँ का लेजिस्लेचर बाई कैमरल है? तो आंसर इसका जम्मू कश्मीर। अगला क्वेश्चन हमारा है, fundamental right to property has been deleted by which act. Friends वो किस एक्ट के द्वारा जो फंडामेंटल राइट टू प्रॉपर्टी था उसे ख़त्म कर दिया गया? तो आंसर इसका फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा।
अगला क्वेश्चन हमारा, which part of the constitution deals with the directive principle of the state policy. Constitution का वह कौन सा पार्ट है जो डील करता है directive principle of the state policy से? तो आंसर इसका पार्ट 4। अगला क्वेश्चन हमारा है, which part of the constitution incorporate special provision to the state of Jammu and Kashmir. तो आंसर इसका पार्ट 21। अगला क्वेश्चन है हमारा, what is the minimum age required to become a vice president of India. Vice president बनने के लिए मिनिमम एज कितनी चाहिए होती है? तो आंसर इसका 35 ईयर्स चाहिए होती है। अगला क्वेश्चन हमारा है, planning commission has been form to replace which institution. जो प्लानिंग कमीशन था उसने किसको रिप्लेस बनाया गया, मतलब जो प्लानिंग कमीशन बनाया गया उसने किसको रिप्लेस किया? तो आंसर इसका नीति आयोग को रिप्लेस किया है। अगला क्वेश्चन हमारा है, how many fundamental duties are mention of Indian constitution. हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कितनी फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं? तो आंसर इसका 11। अगला क्वेश्चन हमारा है, who is the supreme commander of the Indian defence force. Indian defence force का जो सुप्रीम कमांडर होता है वो कौन होता है? तो आंसर इसका प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया यानी कि राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन हमारा है, which article of Indian constitution has the provision for national emergency. किस आर्टिकल द्वारा नेशनल इमरजेंसीज के बारे में बताया गया है? तो आंसर इसका आर्टिकल 352 के बारे में बताया गया है। अगला क्वेश्चन हमारा है, under which article constitution of India can proclaim constitutional emergency. किस संविधान के किस आर्टिकल में कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसीज के बारे में बताया गया है? तो आंसर इसका आर्टिकल 356। अगला क्वेश्चन हमारा है, which amendment is also known as mini constitution of India. वह कौन सा अमेंडमेंट है जिसे कि मिनी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है? तो आंसर इसका फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, how the members of the Rajya Sabha are elected. जो राज्यसभा के मेंबर होते हैं उन्हें कैसे चुना जाता है? तो आंसर इसका by elected members of the legislative assembly द्वारा चुना जाता है राज्यसभा के मेंबर को। अगला क्वेश्चन है, what is the minimum age limit for the member of Vidhan Parishad. Vidhan Parishad के मेंबर बनने के लिए कम से कम आयु कितनी चाहिए? तो आंसर इसका 30 ईयर्स। अगला क्वेश्चन हमारा है, the minimum number of members that must be present to hold the meeting of the Lok Sabha. Lok Sabha की मीटिंग को होल्ड करने के लिए कम से कम नंबर मिनिमम मेंबर्स कितने चाहिए? तो आंसर है 1/10 ऑफ द टोटल मेंबरशिप। अगला क्वेश्चन हमारा है, by whom recommendation fundamental duties have been added to in the constitution by forty second amendment act. किसकी रिकमेंडेशन में से फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो है वो उनको ऐड किया गया था फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 में? तो आंसर है स्वर्ण सिंह कमेटी द्वारा। अगला क्वेश्चन हमारा है, respect for the national flag and national anthem is. तो आंसर इसका fundamental duty of every citizen. मतलब फ्रेंड्स नेशनल फ्लैग मतलब जो हमारा झंडा है और जो हमारा नेशनल एंथम है उसकी रिस्पेक्ट एक फंडामेंटल ड्यूटी है सभी सिटीजन्स की। अगला क्वेश्चन हमारा है, what is the literal meaning of term quo warranto. जो क्यू वारंटो है उसका लिटरल मीनिंग क्या होता है? तो आंसर इसका बाय व्हाट अथॉरिटी और वारंट।
अगला क्वेश्चन हमारा है who is the executive head of state in India. तो आंसर इसका जो प्रेसिडेंट है वो एग्जीक्यूटिव हेड होता है इंडिया का। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है anti defection law is given in which schedule of Indian constitution. जो एंटी डिफेक्शन लॉ है वो किस शेड्यूल में दिया गया है? तो आंसर इसका टेंथ शेड्यूल में। अगला क्वेश्चन हमारा है fundamental duties are mention in which of the following part of Indian constitution. जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में किस पार्ट में दिया गया है? तो आंसर इसका पार्ट फोर ए में फंडामेंटल ड्यूटीज़ मेंशन है हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। अगला क्वेश्चन हमारा है what is the minimum age for becoming a governor of state in India. फिर गवर्नर बनने के लिए कम से कम एज कितनी चाहिए? तो आंसर इसका थर्टी फाइव ईयर्स चाहिए। अगला क्वेश्चन हमारा है which right has been remove from fundamental rights and converted to a simple legal right. Friends वो कौन सा राइट है जिसे कि जो कि पहले फंडामेंटल राइट होता था लेकिन अब वो सिंपल लीगल राइट है। तो आंसर इसका राइट टू जो राइट टू प्रॉपर्टी जो है वो अब एक लीगल राइट है, पहले ये फंडामेंटल राइट हुआ करता था। अगला क्वेश्चन हमारा है which article of Indian constitution deals with the right to equality before law. हमारे संविधान का वह कौन सा आर्टिकल है जो कि right to equality before law के बारे में बताता है? तो आंसर इसका आर्टिकल फोर्टीन। अगला क्वेश्चन हमारा है the speaker of Lok Sabha addresses his letter of resignation to. फिर अगर लोकसभा के स्पीकर ने अपना रिजाइन देना है तो किसे देगा? तो आंसर इसका डिप्टी स्पीकर ऑफ लोकसभा को देगा। अगला क्वेश्चन हमारा है what is the term of governor. जो गवर्नर होता है उसका कार्यकाल कितने साल का होता है? तो आंसर इसका फाइव ईयर का होता है। अगला क्वेश्चन हमारा है who was the first women speaker of Lok Sabha. पहली महिला जो स्पीकर थी लोकसभा की वह कौन थी? तो आंसर इसका मीरा कुमार जो है वो पहली वुमेन स्पीकर है लोकसभा की। अगला क्वेश्चन हमारा है when the offices of the president and vice president fall vacant simultaneously who acts as president. Friends अगर राष्ट्रपति और जो उपराष्ट्रपति के जो वो दोनों सीटें अगर खाली हों तो तो राष्ट्रपति का काम कौन करेगा? तो आंसर है इसका चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है वो राष्ट्रपति का कार्यकाल कार्यभार संभालेगा। अगला क्वेश्चन हमारा है who appoints the finance commission in India. Finance commission को कौन अपॉइंट करता है हमारे देश में? तो आंसर इसका जो राष्ट्रपति है यानी कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है वो अपॉइंट करता है फाइनेंस कमीशन ऑफ इंडिया को। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं और ये हमारा सेकंड लास्ट क्वेश्चन है which act made the Indian legislature bicameral. वो कौन सा एक्ट था जिसने इंडिया लेजिस्लेचर को बाई कैमरल किया? तो आंसर इसका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट नाइनटीन नाइनटीन। अगला क्वेश्चन है हमारा who was the first viceroy of India. India का जो पहला वॉइसरॉय था वो कौन था? तो आंसर इसका लॉर्ड कैनिंग। अगला क्वेश्चन हमारा है five zero one according to the Indian constitution who has the power to declare emergency. संविधान के अनुसार जो हमारे देश में इमरजेंसी है वो कौन घोषित कर सकता है? तो आंसर इसका जो प्रेसिडेंट होता है वो घोषित कर सकता है। फ्रेंड्स मैंने आपको 500 क्वेश्चंस करवाने थे, ठीक है, बट बीच में तीन से चार क्वेश्चन रिपीट हो गए हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये तीन से चार क्वेश्चन भी मैं आपको एक्स्ट्रा करवा देता हूँ ताकि फ्रेंड्स आपके 500 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ना हो जाएँ इस वीडियो में कवर। फ्रेंड्स आप किसी भी कोचिंग सेंटर में जाओगे ना, अगर आप वहाँ पे छः महीने भी पढ़ोगे ना, तो फ्रेंड्स जितना मैं आपको कंटेंट डिलीवर कर रहा हूँ ना, वहाँ अगर मैं आपको एक वीडियो में 500 क्वेश्चन करवा रहा हूँ ना, तो वहाँ पे आप छः महीने में भी 500 क्वेश्चन नहीं सीख पाओगे। मतलब अगर आपने फ्रेंड्स मेरे यू मेरे जो चैनल पे जितने भी वीडियोस हैं जीके की, अगर आपने सारा पढ़ लिया ना, एग्जाम में आपको फ्रेंड्स 80 से 90 परसेंट क्वेश्चन मेरी वीडियो से ही मिलेंगे। जो मैंने आपको तीन से चार क्वेश्चन एक्स्ट्रा करवाने हैं वो मैं करवा देता हूँ जो रिपीट हुए थे। ये क्वेश्चन आप कर लो, balloons are filled with which gas, balloons में कौन सी गैस भरी जाती है, तो आंसर इसका हीलियम गैस भरी जाती है। अगला क्वेश्चन हमारा impurity present in ore is called, ore में जो इम्प्योरिटी प्रेजेंट होती है उसको हम क्या बोलते हैं, तो उसका आंसर है गैंगियो या मैट्रिक्स बोला जाता है ओर में इम्प्योरिटी को। अगला क्वेश्चन हमारा है oil of vitriol is also known as, oil of vitriol किसे कहा जाता है, तो आंसर इसका सल्फ्यूरिक एसिड को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the most abundant element in the earth crust is, earth crust पे सबसे ज़्यादा एलिमेंट कौन सा पाया जाता है, तो आंसर इसका ऑक्सीजन। फ्रेंड्स मैंने आपको ये 500 क्वेश्चंस करवाए, उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सारे के सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गए होंगे और याद भी हो गए होंगे इसी वीडियो में। फ्रेंड्स मैंने आपको बताया था कि जब मैं आपको ये 500 क्वेश्चंस करवा दूंगा उसके दो क्वेश्चन का मैंने टेस्ट भी रखा है, दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने मुझे कमेंट करके ज़रूर देना है। पहला क्वेश्चन है what is the name of India largest river bridge. Second question है Ohm's law is valid for only, मैं आपको ऑप्शन दे देता हूँ इसके लिए कंडक्टर, सेकंड ऑप्शन आपको दे देता हूँ इंसुलेटर, और फ्रेंड इस क्वेश्चन का मैं आपको ऑप्शन दे देता हूँ ढोला सादिया, सेकंड ऑप्शन आपको मैं दे देता हूँ गांधी सेतु। फ्रेंड्स आप अपने दोनों क्वेश्चन का आंसर कमेंट करके जरूर देना है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। फ्रेंड्स वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आपके फ़ोन पर सबसे पहले मिल जाए। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं हमारा चैनल है, यहाँ पे आपको free of cost coaching provide की जाती है, मैथ्स की, रीजनिंग की, इंग्लिश की, जीके की, बिल्कुल एक्सपर्ट लेवल की। मतलब फ्रेंड्स आप हमारे चैनल के साथ जुड़ते हो, आपको किसी भी कोचिंग सेंटर को जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मतलब फ्रेंड्स वो सब कुछ पढ़ाया जाएगा जो आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ मेरे और भी यूट्यूब चैनल है जहाँ पे बिल्कुल क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है। फ्रेंड्स ये जो चैनल है ना, यहाँ पे कंप्लीट जीके की कोचिंग प्रोवाइड की जाती है, बिल्कुल एक्सपर्ट लेवल की। अगर आपने फ्रेंड्स मैथ्स पढ़ना है या रीजनिंग पढ़नी है तो आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे आना पड़ेगा, Ravi study I Q maths. ठीक है, यहाँ पे चैनल का नाम लिख देता हूँ, Ravi study I Q maths. ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.